Hello everyone, welcome to the amazing platform of Commerce Wallah. मैं हूं आपका मैथमेटिक्स कोच आशीष भाटिया। स्टूडेंट्स, आज की सीरीज प्रिंट सीरीज की वीडियो में हम लोग कवर अप करेंगे अपने कोर मैथ्स का chapter continuity and differentiability. Class twelfth में जो अप्लाइड मैथ्स के स्टूडेंट्स हैं वो ऑलरेडी इस चैप्टर को क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके होते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए बिल्कुल नहीं है क्योंकि ये चैप्टर उनके सीबीएसई का अपना CUET का सिलेबस का पार्ट नहीं है। पर जो कोर मैथ्स के स्टूडेंट हैं वो इस टॉपिक को क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, तो उनके लिए ये टॉपिक हमारे पास CUET सिलेबस का पार्ट है। अब हमारे को इस टॉपिक में, इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेटा continuity ऑफ अ फंक्शन की, कि किसी भी फंक्शन को आप कॉन्टिन्यूअस कब बोलते हैं, क्या उसका ग्राफिकल मीनिंग है, क्या उसका एल्जेब्रिक मीनिंग है, और कैसे चेक करते हैं कि कोई भी फंक्शन हमारे पास कॉन्टिन्यूअस है या फिर नहीं है। Then after the concept of continuity of a function हम चेक करेंगे कि कोई भी फंक्शन हमारे पास डिफरेंशिएबल कब होगा। क्या हर कॉन्टिन्यूअस फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल होता है या फिर जो फंक्शन डिफरेंशिएबल होता है वो कॉन्टिन्यूअस जरूर होता है। तो ये सारी बातें हम लोग इस टॉपिक के अंडर करेंगे। Then जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ डेरिवेटिव्स हैं हमारे पास, आप लोग product rule, addition subtraction rule और quotient rule and chain rule का बेसिक क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हो, ठीक है। यहां पर हमारे पास जो मेन टॉपिक है डेरिवेटिव्स के अंदर वो आपके पास है कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन की डिफरेंशिएशन कैसे होती है, लॉगरिथमिक फंक्शन की डिफरेंशिएशन कैसे होती है, इम्प्लिसिट फंक्शंस क्या होते हैं, एक्सप्लिसिट फंक्शन क्या होते हैं, क्या उनके डेरिवेटिव होते हैं, फिर logarithmic differentiation and parametric functions के डिफरेंशिएशन, ये हमारा यहां पर कोर पार्ट रहेगा, ठीक है। जो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है वो हम ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के अंदर, जब हमने बात की थी हायर ऑर्डर डेरिवेटिव की, तो वो वाला पार्ट हम लोग जो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव का है वो ऑलरेडी कर चुके हैं, तो वो उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। तो then after derivatives of different functions हम लोग क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके देखेंगे कि CUET के लिए किस तरह के क्वेश्चंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, because ये जो चैप्टर है आपका वो सब्जेक्टिव नेचर का ज्यादा है, ठीक है। इसमें आपको पूरा प्रोसेस करना पड़ता है डेरिवेटिव का फॉलो या फिर continuity का पूरा, अ, प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। बट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की फॉर्मेट में CUET के लिए किस तरह के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो सारी बातें बेटा इस वीडियो के अंदर होने वाली है। तो बिल्कुल एंड तक आप लोगों ने बने रहना है और इन वीडियो में जो कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन आपको सिखाए जा रहे हैं उनको तो बेटा गलती से भी आपने छोड़ना नहीं है, because ये एक तरह से चाबी है आपके पास आपके ड्रीम कॉलेज की। इनको आपने कर डाला तो आपको आपके ड्रीम कॉलेज से, आपको पास आपके ड्रीम कॉलेज से आपको कोई दूर नहीं कर सकता, ठीक है, प्रोवाइडेड आप साथ साथ मेहनत कर रहे हो और ज्यादा, because competitive examination है, आपको आगे निकलना है। बट ये तो मस्ट है, इनको करे बिना आप लोगों ने नहीं जाना है, ये बात दिमाग में रख लो। CUET का पेपर इन क्वेश्चंस को, इन कॉन्सेप्ट को रिवाइज करे बिना आपने नहीं जाना है, ठीक है, ये बात दिमाग में घुसा लो बेटा।
अब बात करते हैं बेटा हम लोग सबसे पहले कि एक continuity ऑफ फंक्शन का मतलब क्या होता है। तो देखो, किसी भी फंक्शन की continuity का मतलब रहता है, अगर मैं ग्राफिकली मतलब आपको समझाऊं कि जब हम लिखते हैं कि भाई हमारे पास y equal to f of x एक फंक्शन है, तो हर फंक्शन हमारे पास क्या करता है, कोई ना कोई एक कर्व रिप्रेजेंट करता है। अगर वो लीनियर है तो वो लाइन रिप्रेजेंट करेगा, कांस्टेंट फंक्शन है तो भी एक लाइन रिप्रेजेंट करेगा। बट हमारे पास हर एक फंक्शन, मैं एक ओवरऑल वे में बोल रहा हूं कि एक कर्व रिप्रेजेंट करता है, मतलब उसका कोई ना कोई ग्राफ तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है। अब हमारे पास सपोज करो कोई फंक्शन है y equal to f of x, अगर उसके कर्व को ट्रेस करते टाइम, मतलब उस कर्व का ग्राफ बनाते टाइम अगर मुझे अपने पेन को कहीं पर भी लिफ्ट करने की जरूरत नहीं पड़ रही है, तो that means वो फंक्शन हमारा हमेशा क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूअस रहेगा। वो फंक्शन हमारे पास क्या रहेगा, हमेशा कॉन्टिन्यूअस। बट सपोज करो कि मेरे पास कोई एक इस तरह का फंक्शन है कि जिसको प्लॉट करने के लिए मुझे इस तरह से करना पड़ा कि पहले यहां से यहां तक गया मैं, फिर यहां पर उसके बाद सपोज करो कर्व जो है वो इस तरह से बिहेव कर रहा है, ठीक है। तो that means या इस कर्व को ड्रॉ करने के लिए मुझे इस पॉइंट पर, इस पॉइंट का मतलब क्या हुआ कि जहां पर हमारे पास x की वैल्यू जीरो है, because हम लोग ओरिजिन का रेफरेंस लेके चल रहे हैं, उस पॉइंट पर मुझे इस कर्व को ट्रेस करने के लिए अपने पेन को उठाना पड़ा, क्योंकि पहले मैं माइनस इन्फिनिटी से इस कर्व की तरफ आ रहा हूं, जैसी x की वैल्यू जीरो आई, ये वैल्यू आई, फिर मेरे को यहां पर क्या करना पड़ा, वैल्यू जो अपना चेंज करने के लिए आगे की वैल्यूज को कवर अप करने के लिए अपने पेन को लिफ्ट करके फिर कर्व ड्रॉ करना पड़ा। तो that means ये फंक्शन हमारा क्या हो गया, डिसकॉन्टिन्यूअस। ये फंक्शन हमारे पास क्या हो गया, डिसकॉन्टिन्यूअस हो गया। और बेटा डिसकॉन्टिन्यूअस ये कहां पर हुआ, जिस पॉइंट पर आपको पेन लिफ्ट करने की जरूरत पड़ गई उस पॉइंट पर हमारे को क्या हो गया, ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस हो गया। जैसे इस एग्जांपल में हमारे पास जो फंक्शन है वो x इक्वल टू जीरो पर क्या हुआ, ब्रेक हुआ, क्योंकि वहां पर मुझे इस कर्व को ड्रॉ करने के लिए अपने पेन को लिफ्ट करना पड़ा। तो मैं बोल सकता हूं कि ये फंक्शन हमारे पास जीरो पर क्या है, डिसकॉन्टिन्यूअस है। तो ये तो हो गया इसका एक ग्राफिकल मीनिंग, ठीक है। अब कोई भी फंक्शन हमारे पास हमारा कॉन्टिन्यूअस है या नहीं है, तो उसके लिए हमारे पास एक सिंपल सी स्टेटमेंट है, एक सिंपल सा रूल है। वो क्या है कि a function f of x, a function f of x is said to be, is said to be continuous, is said to be continuous at point x equal to a। एक बात आपको याद रखनी बेटा, कभी भी continuity है वो किसी एक पॉइंट पर चेक की जाती है, फिर एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, बट आपको एक पॉइंट रेफरेंस में रखना होता है जिस पर आप लोग उस फंक्शन के लिए continuity चेक कर रहे होते हो, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल देके आपको समझाता हूं, फिर डेफिनेशन पूरी करते हैं बेटा। सपोज करो कि ये आपका एक रेलवे प्लेटफॉर्म है, ठीक है। सपोज करो ये हमारा क्या है, एक रेलवे प्लेटफॉर्म है, ठीक है। अब इस रेलवे प्लेटफॉर्म के मैं इस पॉइंट ए पर खड़ा हूं, तो अगर मैं आपसे पूछूं क्या इस पॉइंट ए पर हमारे पास जो प्लेटफॉर्म है वो कॉन्टिन्यूअस है या नहीं, तो आप क्या करोगे, आपने इस ए पॉइंट के लेफ्ट में देखा कि क्या प्लेटफॉर्म है, आपने इस पॉइंट के राइट में देखा कि क्या प्लेटफॉर्म है, आपने इस पॉइंट पर देखा कि क्या प्लेटफॉर्म है, तो तीनों जगह अगर आपके पास सेम प्लेटफॉर्म है तो that means इस पॉइंट पर जो आपका स्टेशन का प्लेटफॉर्म है वो क्या है, कॉन्टिन्यूस है। सपोज करो इस प्लेटफॉर्म का नाम है प्लेटफॉर्म नंबर वन, तो इस ए पॉइंट पर प्लेटफॉर्म नंबर वन जो है वो क्या है, कॉन्टिन्यूस है। बट अगर आप खड़े हो इस पॉइंट पर, बी पॉइंट पर, जहां पर आपका प्लेटफॉर्म एंड हो रहा है, और अगर मैं इस पॉइंट पर पूछूं कि क्या आपके इस पॉइंट पर जो प्लेटफॉर्म नंबर वन है वो एग्जिस्ट कर रहा है, तो आपने देखा कि भाई मेरे पास लेफ्ट में तो पेट्रोल, अ, प्लेटफॉर्म नहीं है, राइट में हमारे पास प्लेटफॉर्म है और इस पॉइंट पर भी प्लेटफॉर्म है, बट क्योंकि लेफ्ट में हमारे पास यहां पर प्लेटफॉर्म एग्जिस्ट नहीं करता था तो इसका मतलब हमारे पास क्या हुआ, यहां पर बी पॉइंट पर जो प्लेटफॉर्म है आपका वो कॉन्टिन्यूअस नहीं हुआ। तो हमने क्या करा, लेफ्ट में देखा, राइट में देखा, उस पॉइंट पर देखा, अगर तीनों जगह पर सेम चीज मुझे मिली तो मैंने बोला कि ये चीज इस पॉइंट पर continuity है। ठीक है, आप सड़क पे जा रहे हैं, सपोज करो सड़क के बीच में गड्ढा है, तो अगर जिस पॉइंट पर सड़क के बीच में गड्ढा है, अगर मैं पूछूं उस पॉइंट पर क्या वो रोड कॉन्टिन्यूअस है, तो आप बोलोगे भाई उस गड्ढे से पहले भी रोड है, उस गड्ढे के बाद भी रोड है, रोड है, बट उस पॉइंट पर जिस पॉइंट पर वो गड्ढा है, जो होल है, वहां पर आपके पास कोई रोड नहीं है, तो that means उस पॉइंट पर वहां पर वो रोड कॉन्टिन्यूअस नहीं बोली जा सकती। तो यानी तीनों जगह हमारे को सेम चीज चाहिए। और फंक्शन के टर्म्स में इसको हम बोलते हैं कि अगर कोई भी एक फंक्शन है तो अगर x equal to a point हम लोग रेफरेंस पे बात कर रहे हैं तो function f of x is said to be continuous at point x equal to a if LHL is equal to RHL is equal to f of a। तो बेटा जब ये तीनों कंडीशन हमारे को मिलती है तब हम बोलते हैं कि कोई भी फंक्शन हमारे पास कॉन्टिन्यूअस है या नहीं उस पॉइंट पर जिस पॉइंट पर हम लोग रेफरेंस की बात कर रहे हैं। तो एलएचएल क्या होता है यहां पर, अब ये मतलब समझते हैं बेटा हम लोग, वेयर जो एलएचएल है, एलएचएल को बोला जाता है बेटा लेफ्ट हैंड लिमिट, ठीक है, इसको बोलते क्या हम लोग, लेफ्ट हैंड लिमिट। तो वो सिर्फ एक रेफरेंस था कि मैंने अपने लेफ्ट में देखा, मैंने अपने राइट में देखा, मैंने उस पॉइंट पर देखा। तो ये एलएचएल क्या रिप्रेजेंट करता है कि जो आप लेफ्ट में देख रहे हो यानी लेफ्ट हैंड लिमिट, और इसकी वैल्यू आपको दी जाती है by the formula limit x approaches to a minus f of x। Because जब हम नंबर लाइन की बात करते हैं और हम लोग किसी पॉइंट अगर a की बात कर रहे हैं तो एलएचएल मतलब उसके लेफ्ट में जो वैल्यूज होगी वो a से छोटी वैल्यूज होंगी, ठीक है, क्योंकि नंबर लाइन के अकॉर्डिंग a के लेफ्ट में जो वैल्यूज होंगी वो सारी a से छोटी वैल्यूज होंगी। अगर छोटी वैल्यूज हैं तो ऑब्वियस सी बात है a में कुछ माइनस करके वो बनी होगी, तो इसलिए उसकी वैल्यू होती है x approaches to a minus f of x। फिर आपके पास जो आरएचएल होता है उसको बोला जाता है राइट हैंड लिमिट, राइट हैंड लिमिट, और जो हमारा आरएचएल होता है it is equal to limit x approaches to a plus f of x. It means कि इस a पॉइंट के राइट में जो वैल्यू है, ठीक है, ऑब्वियसली बात है अगर a के राइट में कोई वैल्यू है नंबर लाइन पर तो वो a में ऐड करके ही कुछ बनेगी, इसलिए a प्लस, ठीक है। और आपके पास जो f ऑफ a होता है, f of a means value of function, value of f of x at x equal to a, ठीक है। तो जब ये आपके पास तीनों चीजें सेम वैल्यू देती हैं तो हम बोलते हैं उस पॉइंट पर जो हमारा फंक्शन है वो कॉन्टिन्यूस है। क्लास इलेवेंथ में आपने सिर्फ एलएचएल और आरएचएल के बारे में पढ़ा था कि अगर एलएचएल इक्वल होता है आरएचएल के तो आपके पास उस पॉइंट पर जो फंक्शन है या फिर जो लिमिट है उस फंक्शन की वो एग्जिस्ट करती है, ठीक है। बट अगर एलएचएल और आरएचएल इक्वल ही नहीं है तो उस फंक्शन की लिमिट उस पॉइंट पर एग्जिस्ट नहीं करती है। अब बेटा अगर लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करेगी तो कॉन्टिन्यूस की तो बात ही नहीं होती है, ठीक है। तो यानी continuity से पहले आपके पास फंक्शन का क्या होना जरूरी है, एग्जिस्टेंस जरूरी है उस पॉइंट पर। अब अगर उस पॉइंट पर उस फंक्शन की एग्जिस्टेंस है तो फिर उसकी continuity चेक करी जाती है, ठीक है। तो ये बेटा हमारे पास एक तरीका होता है किसी भी फंक्शन को चेक करने के लिए कि वो हमारा फंक्शन कॉन्टिन्यूस है या फिर नहीं है। तो आप एलएचएल फाइंड आउट करोगे, ये उसका फॉर्मूला है, आरएचएल फाइंड आउट करोगे, ये इसका फॉर्मूला है, और एफ ऑफ ए तो आपको पता ही है। आपने बहुत डिटेल में सीबीएसई में इस चैप्टर को कवर अप करा हुआ है, continuity को अच्छे से पढ़ा हुआ है। तो यहां पर हम लोग जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है बेटा हम लोग उसकी बात नहीं कर रहे, हम बात करेंगे किसकी, जो हमारे CUET एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, that is important formulae of limits, जो आपको यूज होंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। इंपॉर्टेंट फॉर्मूले ऑफ लिमिट्स, ठीक है, जो आपके कई बार यूज करते हैं हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। तो इसमें आप कौन-कौन से फॉर्मूले आप लोग पढ़ोगे तो उसकी बात करते हैं। तो जैसे सबसे पहला हमारा लिमिट पे फॉर्मूला आ जाता है कि limit x approaches to a x raise to power n minus a raise to power n upon x minus a, ये इक्वल होता है n into a raise to power n minus one के। फिर limit x approaches to zero sin x by x हो, same limit x approaches to zero tan x by x हो, ये किसके इक्वल होता है हमारे पास, हमेशा वन के इक्वल होता है। And same is the case for inverse trigonometric function कि limit x approaches to zero sin inverse x by x हो, या limit x approaches to zero tan inverse x by x हो, यहां पर भी ये बेटा हमारे पास इक्वल टू वन होता है, ठीक है। देन आप एक और जो एनसीईआरटी में, अ, लिमिट के एक फॉर्मूला पढ़ते थे कि one minus cos x by x, ये भी किसके इक्वल होता है हमारे पास, ये हमारे पास इक्वल होता है जीरो के। देन एक्सपोनेंशियल फंक्शन के लिए हम लोग लिमिट पढ़ते थे कि e raise to power x minus one upon x किसके इक्वल होता है, वन। और एनसीईआरटी में तो नहीं बट एक्स्ट्रा बुक्स में आपने इसको भी कवर अप करा होगा कि a raise to power x minus one upon x ये इक्वल हो जाता है हमारे लॉग ए के, ठीक है। एंड then लॉगरिथमिक जो हमारे पास एक फंक्शन है उसके लिए लिमिट में एक फॉर्मूला होता है हमारे पास कि limit x approaches to zero log one plus x by x भी किसके इक्वल होता है बेटा, वन के इक्वल होता है। तो बेटा ये लिमिट के फॉर्मूले आपको हैंडी रखने हैं अपने, ताकि अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो आप लोग इनको अप्लाई करके फटाफट आंसर फाइंड आउट कर सको, ठीक है बच्चा लोग। जनरली जो continuity के टॉपिक पे हमारे पास क्वेश्चन बनते हैं वो इस तरह से बनते हैं कि या तो सबसे पहले कि फंक्शन कॉन्टिन्यूअस कब नहीं है, ठीक है। अगर मैं इन जनरल अगर बात करूँ continuity की, तो जो क्वेश्चन हमारे पास तैयार होते हैं, ठीक है, तो वो सबसे पहले क्या होते हैं कि आपको चेक करना है, चेक फॉर continuity और डिसकंटिन्यूटी, कि फंक्शन आपका कॉन्टिन्यूस है या फिर डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। तो उसमें आपको चेक करना होता है, ठीक है। जनरली एक तो आपके पास इस टाइप का क्वेश्चन बनता है कि चेक फॉर continuity और डिसकंटिन्यूटी। तो सबसे पहले कहीं अगर फंक्शन हमारे पास ब्रेक करके नहीं दे रखा है, तो कई बार अगर हमारे पास रैशनल फंक्शन है तो याद रखना for rational function, rational functions का मतलब कौन सा हो गया, जो फंक्शन हमारे पास एफ ऑफ एक्स जो है, जो जी एक्स अपॉन में एच एक्स की फॉर्म में है, सिंपली अगर मैं बोलूं जो न्यूमरेटर अपॉन में डिनोमिनेटर की फॉर्म में, तो इसमें आपको याद रखना है कि जो भी डिनोमिनेटर है बेटा वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, बिकॉज जिस पॉइंट पर आपके पास जो डिनोमिनेटर है वो जीरो हो गया, जिस पॉइंट पर आपके पास जो डिनोमिनेटर है अगर वो जीरो हो गया तो बेटा उस पॉइंट पर हमारे पास फंक्शन ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, बिकॉज वो फंक्शन इस पॉइंट पर फंक्शन डिफाइन ही नहीं करेगा, ठीक है ना। तो क्योंकि अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो फंक्शन हमारे पास क्या होगा, डिफाइन ही नहीं करेगा, ठीक है। और इसी तरह से एक और बात याद रखनी है इसमें कि अगर आपके पास, अगर हमारे पास फॉर आप बोल सकते हैं कि जो रूट फंक्शन है, ठीक है, स्क्वायर रूट फंक्शन है हमारे पास, तो जैसे रूट एक्स है हमारे पास, तो जो एक्स है वो आपका ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है। यही चीज अगर डिनोमिनेटर में है रूट तो सिर्फ x ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, इक्वल टू जीरो नहीं। अगेन क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो आएगा तो वो डिफाइन ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये जो दो बातें हैं वो आपको याद रखनी है। देन हमारे पास एक जो क्वेश्चन आता है इंपॉर्टेंट, वो आता है हमारे पास number of points of discontinuity, कि कितने पॉइंट्स पर आपके पास जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। तो आपको इसमें चेक करना पड़ता है उसका नेचर। जैसे अगर मैं बात करूं सिंपली कि अगर हमारे पास एक मॉडुलस फंक्शन है, फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास एक कोई भी हमारे पास मॉड एक्स है, यानी कि हम बात कर रहे हैं मॉडुलस फंक्शन की, ठीक है, तो जो मॉडुलस फंक्शन है हमारे पास वो कभी भी क्या नहीं होता, डिसकॉन्टिन्यूअस नहीं होता, यानी कि इट इज कॉन्टिन्यूअस एवरीवेयर। ये हमेशा क्या होता है, कॉन्टिन्यूअस होता है। जब हम एवरीवेयर बोल रहे हैं तो मतलब वो रियल नंबर की बात हो रही है, तो that means there is no point of discontinuity. तो number of points of discontinuity की continuity की बात होगी तो वो जीरो आएगा। अगर बात होगी भाई number of point of discontinuity कितनी है तो वो जीरो होगी। ऐसी ऐसे ही हमारे पास अगर मैं बोलूं फॉर एग्जांपल कि अगर हमारे पास ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, ठीक है ना, हमारे पास ये क्या है, अगर greatest integer function G I G I F, ठीक है, तो हमें पता है कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है it is continuous everywhere except, continuous everywhere except कहां पर, इंटीग्रल पॉइंट, एक्सेप्ट z। क्यों? क्योंकि आपको इसकी वैल्यू पता है। आप अगर 1.2 पुट करेंगे तो आंसर 1 आएगा, आप 1.3 पुट करेंगे तो आंसर 1 आएगा, 1.9 पुट करेंगे आंसर 1 आएगा। बट जैसे ही आपने 2 पुट करा आंसर क्या हो गया, 2। फिर 2.1 पुट करो, 2.2, 2.3 कुछ भी पुट करो 2.9 तक, क्या 2.9 मतलब 2.9999 सो ऑन तक, तो आपके पास वो हमेशा क्या आंसर देगा, 2। बट 3 पुट करते ही क्या हो जाएगा वो 3, ठीक है। तो इसका अगर आप ग्राफ भी देखें तो बेटा वो इस तरह से रहता है कुछ हमारे पास कि जैसे ये जीरो है और जीरो से 1 के बीच में अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, ये कलर दिख रहा है ना, अभी थोड़ा सा लाइट है। अगर हम जीरो और 1 के बीच की बात करें तो आपने जीरो पुट करा जीरो आएगा, 0.1 पुट करा 0 0 0 0, 0.2 0.3 आप पुट करते जा रहे हो आंसर 0। बट जैसे ही आपने 1 पुट करा ये आंसर क्या हो जाएगा 1। फिर 1 से 2 तक आप कुछ भी पुट करते जा रहे हो आंसर 1 आ रहा है। फिर जैसे आपने 2 पुट करा वो आंसर भाग जाएगा 2 पर, एंड सो ऑन, वो आगे चलता रहता है। तो उस ग्राफ से भी दिख रहा है बेटा कि जब जब इंटीग्रल पॉइंट आ रहे हैं तो आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ रही है। पहले बिल्कुल ठीक चल रहा है बट जैसे ही 1 आया पेन उठाना पड़ा, फिर बिल्कुल ठीक चल रहा है, जैसे ही 2 आया पेन उठाना पड़ा। तो यानी हर एक इंटीग्रल पॉइंट पर आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ रही है। इसका मतलब जो हमारे पास ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है वो कॉन्टिन्यूस होता है एवरीवेयर बट एक्सेप्ट जेड। तो अगर मैं इससे पूछूं कि number of points of discontinuity कितनी हो गए तो वो आ जाएगा हमारे पास क्या, इन्फिनाइट। क्यों? क्योंकि इंटीजर तो इन्फिनाइट हो सकते हैं, तो हर एक इंटीग्रल पॉइंट पर ये डिसकंटिन्यूअस है। तो आपके पास बड़ा ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि भी कोई भी हर, कि आपके पास नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी आई ही आए, ठीक है। अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूस है हमेशा तो नो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी यानी जीरो डिसकंटिन्यूटी हो सकती है। बट ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है जहां पर इनफाइनाइट डिसकंटिन्यूटी हो सकती है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आता है हमारे पास कैसा, जिसमें आप क्या करते हो, फाइंड करते हो कॉन्स्टेंट्स।
फाइंड क्या करते हो? Some constants if function is continuous at particular point. ठीक है, तो ये दो तीन टाइप के हमारे पास बेटा इसमें क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, आप लोगों ने सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे से इसको प्रिपेयर करा हुआ है। अब इसको बेटा रिवाइज करना है, आपने थ्योरी रिवाइज कर लिया है, फिर क्वेश्चन जब हम रिवाइज करेंगे तो उसको बड़े ध्यान समझना है कि आपको टारगेट क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या अटेम्प्ट करना है पेपर के अंदर, ठीक है, और कैसे अटेम्प्ट करना है। तो ये बात होगी बेटा हमारे पास किसकी, continuity ऑफ अ फंक्शन की। फिर हम बात करेंगे अब किसकी बेटा, Differentiability ऑफ अ फंक्शन, कि कोई भी फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल कब होता है। तो जैसे बेटा हमने continuity के लिए बात की थी, वैसे ही a function f of x is differentiable is differentiable at point x equal to a। यहां पर भी हम लोग बेटा एक पॉइंट पर ही चेक कर रहे हैं। If if LHD is equal to RHD। अब ये LHD क्या है? LHD हमारे पास होता है, LHD means left hand derivative, LHD means left hand derivative and RHD means right hand derivative। तो LHD होता है बेटा हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और RHD होता है हमारे पास राइट हैंड डेरिवेटिव। जैसे LHL था लेफ्ट हैंड लिमिट, RHL था राइट हैंड लिमिट, वैसे बेटा LHD और RHD। ठीक है, अब इनके भी फॉर्मूले हैं हमारे पास। तो LHD हमारे पास क्या होता है, अगर मैं A पर चेक कर रहा हूं तो limit x approaches to a, a minus ले लो आप, f of a minus f of नहीं sorry f of x minus f of a upon में आपके पास आ जाएगा यहां पर x। ठीक है, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है किसका, RHD का, सॉरी यहाँ पे x माइनस ए होता है। ठीक है, और RHD में यहां पर आ जाएगा limit x approaches to a plus f of x sorry a f of x minus f of a upon x minus a। ठीक है, डिनोमिनेटर में हमारे पास याद रखना बेटा कि x माइनस ए ही रहता है। ठीक है, और इसका जो आप लोग सिंप्लीफाइड वर्जन है वो भी पढ़ते थे, जिसमें ये बन जाता है हमारे पास limit h approaches to zero f of a minus h minus f of a divided by में माइनस एच। ठीक है, क्या आ जाता है हमारे पास माइनस एच, और ये क्या बन जाता है हमारे पास सिंप्लीफाइड फॉर्म में कि limit h approaches to zero f of a plus h minus f of a और अपॉन में h।
क्लियर बेटा? तो फिर अगर एलएचडी और आरएचडी हमारे पास अगर इक्वल आते थे तो हम लोग बोलते थे कि जो फंक्शन है वो हमारा कॉन्टिन्यू डिफरेंशिएबल है, बट हमारे पास अगर इक्वल नहीं है तो वो हमारे पास डिफरेंशिएबल नहीं है। इसमें एक जो छोटी सी लाइन है वो बहुत जरूर याद रखनी है कि एवरी एवरी कॉन्टिन्यूअस या फिर every differentiable function, every differentiable function on close interval या फिर in close interval a comma b. याद रखना बेटा, Differentiability हमेशा ओपन इंटरवल में चेक करी जाती है, continuity हमेशा क्लोज इंटरवल के अंदर चेक होती है। Differentiability ओपन इंटरवल और continuity क्लोज इंटरवल। तो every differential function in a comma b is continuous, is continuous in close interval a comma b, but not vice versa, but not vice versa. मतलब हर डिफरेंशिएबल फंक्शन आपका कॉन्टिन्यूअस होता है, बट हर कॉन्टिन्यूअस फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है। ये बात बेटा आपको दिमाग में बिठानी है, ठीक है। तो ये था बेटा हमारे पास पूरा कॉन्सेप्ट ऑफ Differentiability. अब बेटा Differentiability के कॉन्सेप्ट के बाद अगर हम बात करें तो आता है डेरिवेटिव्स ऑफ डिफरेंट फंक्शंस, ठीक है। आप लोग ऑलरेडी क्लास 11 से डेरिवेटिव पढ़ रहे हो तो जो बेसिक फॉर्मूले हैं वो आप सबको अच्छे से आते ही हैं। जो ट्वेल्थ में आपके पास फंक्शन इंट्रोड्यूस हुए हैं, जैसे डेरिवेटिव हम बात करेंगे साइन इनवर्स एक्स का, तो इसका डेरिवेटिव आपको याद रखना है कि ये होता है one upon under root one minus x square. इसी तरह से डेरिवेटिव ऑफ अगर आपके पास कॉस इनवर्स एक्स है तो वो हमारे पास होगा minus one upon under root of one minus x square. फिर अगर आपके पास डेरिवेटिव है बेटा टैन इनवर्स एक्स का तो वो होगा one upon one plus x square. And अगर डेरिवेटिव है हमारे पास कॉट इनवर्स एक्स का, वो हो जाएगा minus one upon one plus x square, ठीक है। सिमिलरली बेटा डेरिवेटिव अगर आपके पास है सीकेंट इनवर्स एक्स का तो वो हो जाएगा one by x under root x square minus one. And अगर हमारे पास डेरिवेटिव है कोसीकेंट इनवर्स एक्स का तो वो हो जाता है minus one by x under root x square minus one, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि जो भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सी से स्टार्ट हो रहे हैं, जैसे डेरिवेटिव में आपके पास जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस थे अगर वो सी से स्टार्ट होते थे तो उनका डेरिवेटिव का साइन हमेशा नेगेटिव रहता था। सेम बेटा हमारे पास यहाँ पर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए। Then बच्चे अगर हम बात करें तो जो आपके पास आ, क्या बोलते हैं कि अगर इंप्लिसिट फंक्शंस है, ठीक है, इंप्लिसिट फंक्शंस का मतलब क्या हुआ कि जहां पर आप लोग y को as a function of x अलग से एक्सप्रेस नहीं कर सकते। मतलब अगर आपके पास y express हो रहा है as a function of x, ठीक है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड पर सिर्फ y है आपके पास, ठीक है, और f ऑफ x की तरह, f ऑफ x का मतलब कि सारे जो x वाले टर्म्स है वो आपके पास राइट हैंड साइड पर है और लेफ्ट हैंड साइड पर सिर्फ y है, तो उसको हम बोलते हैं कि ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक एक्सप्लिसिट फंक्शन, ठीक है, कि y is a explicit function of explicit function of x, ठीक है। बट अगर आपके पास फंक्शन कुछ इस तरह से जहां पर x और y में आप अलग से y को एक्सप्रेस ना कर पाओ as a function of x, तो उसको बोला जाता है हमारे पास इम्प्लिसिट फंक्शन, ठीक है। तो आप बोल सकते हो where y is not express as a function of x, तो मतलब वो मिक्स फॉर्म में रहता है हमारे पास। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे अगर x square plus y square equal आ जाए आपके पास साइन x प्लस वाई, तो यहां पर आप बेटा y की वैल्यू अकेले अलग से नहीं निकाल सकते हो, ठीक है, क्योंकि y इक्वल टू समथिंग नहीं आएगा आपके पास। यहाँ पर x और y एक दूसरे के साथ इम्प्लिसिट है, मतलब वो मिक्स हो रखे हैं एक दूसरे के साथ। तो ऐसे फंक्शन का अगर हमें डेरिवेटिव निकालना होता है या फिर ऐसे फंक्शन में अगर हमारे को dy by D x निकालना है, तो हमारे को सिंपली यही याद रखना है कि हमारे को इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है, और y को आप एक वेरिएबल की तरह ट्रीट करोगे, ठीक है, तो y का डेरिवेटिव बन जाएगा dy by D x, ठीक है। तो x स्क्वायर, क्योंकि हम लोग x के रिस्पेक्ट में डेरिवेट कर रहे हैं तो उसका डेरिवेटिव आ जाएगा 2x। Y square का डेरिवेटिव भी x स्क्वायर की तरह ही होगा 2y, बट क्योंकि यहां पर वेरिएबल y है तो इसलिए यहां पर y का भी डेरिवेटिव होगा dy by D x, ठीक है। एक्चुअली ये 2x कैसे बना था आप सबको पता है डिटेल में कि जब हम लोग x स्क्वायर का डेरिवेटिव करते हैं तो पहले हम लोग पावर का डेरिवेटिव करते हैं, तो वो आता है 2x इंटू फिर जो वेरिएबल है हमारा x उसका डेरिवेटिव होता है, बट क्योंकि हम लोग x के रिस्पेक्ट में ही कर रहे हैं तो ये कैंसिल होकर सिर्फ क्या बचता है 2x, तो इसलिए सिर्फ हम लोग अलग से x का डेरिवेटिव वहां पर दिखाते नहीं है, बट एक्चुअल में x का भी डेरिवेटिव होता है। एंड सिमिलरली पहले y स्क्वायर का डेरिवेटिव हुआ 2y और फिर y का भी डेरिवेटिव होगा बिकॉज वेरिएबल यहाँ पर अब y है और हम लोग डिफरेंशिएशन कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू x। और sin x प्लस का y का डेरिवेटिव बन जाएगा cos x प्लस y। एक बेटा बात आप जरूर याद रखना हमेशा, चाहे वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, चाहे वो लॉग है, चाहे वो e raise to power x की तरह कोई फंक्शन है, जो साइन का जो एंगल है, जो एंगल डेरिवेटिव करने से पहले है वही एंगल डेरिवेटिव करने के बाद रहता है। ऐसी लॉग के साथ कुछ है तो वो तो हमारे को बच्चों को पता है कि वो वन बाय दैट पूरा आ जाता है। अब जैसे e raise to power suppose करो साइन एक्स है, तो उसका अगर हमारे पास डेरिवेटिव करेंगे तो वो पहले e raise to power sine x ही रहेगा, फिर चेन रूल लग के साइन एक्स का डेरिवेटिव होगा। तो ये बात छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी कि एंगल ऐसे चेंज नहीं होते हैं, तो जो डेरिवेटिव करने से पहले एंगल है वही डेरिवेटिव करने के बाद एंगल रहेगा। इनटू में अब आप डेरिवेटिव करोगे एंगल का, तो x का डेरिवेटिव वन और y का derivative dy by d x। अब हमारे को क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है dy by d x, तो हम लोग क्या करेंगे, जिन जिन टर्म्स के अंदर dy by d x आ रहा है उनको एक साथ क्लब कर लेंगे। तो ये बचा two x plus two y dy by dx, यहां पर पहले ब्रैकेट मल्टीप्लाई करेंगे तो cos x plus y multiply होगा वन से, तो cos x plus y रहेगा, फिर plus cos x plus y into dy by dx हो जाएगा। अब जितनी भी टर्म्स जिसमें dy by dx आ रहा है सबको एक तरफ ले जाओ, तो ये आ गया बेटा two y dy by dx minus cos x plus y dy by dx equal to cos x plus y minus two x, ठीक है। अब सारी dy by dx में टर्म्स एक तरफ होगी तो जिन जिन में dy by dx आ रहा था उसमें से कॉमन ले लो, तो dy by dx आपने कॉमन लिया तो ये बचा हमारे पास two y minus cos x plus y, और ये किसके इक्वल था, cos x plus y minus two x, ठीक है। फिर इधर ये dy by dx के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो उसको अकेला करने के लिए हमने उसको राइट हैंड साइड पर भेजा तो उधर जाके वो डिवाइड हो गया, तो फाइनल आंसर आया cos x plus y minus two x upon two y minus cos x plus y, ठीक है। तो इस तरह से बेटा हम लोग क्या करते हैं, इम्प्लिसिट फंक्शन में डेरिवेटिव फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो एक एग्जांपल से हमारे को रेफरेंस होगी, बाकी आपने सीबीएसई में इसको बहुत अच्छे से डिटेल में करा हुआ है। फिर बात करते हैं बेटा हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज की, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। क्या बोलते हैं बेटा हम लोग इसको, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन सबसे पहली बात आती है भाई हमें यूज कहाँ करनी है, ठीक है। तो अगर मैं इसके यूज के लिए हम बताएं कि भाई इसको यूज कहाँ करनी है, तो आप बेटा एक छोटे से फॉर्मेट में इसको याद रख सकते हो कि when function जो आपके पास है जिसको आप डेरिवेटिव करना है is in form of function कैसे है, variable raise to power variable है, कि अगर बेस भी वेरिएबल है और जो एक्सपोनेंट है यानी जो पावर है वो भी क्या है, एक वेरिएबल है। वेरिएबल का मतलब कि एक्स वाली टर्म या वाई वाली टर्म, ठीक है। एग्जांपल समझते हैं जैसे कि अगर जैसे सपोज करो आपको एक्स की पावर एक्स का डेरिवेटिव करना है, या साइन एक्स की होल पावर एक्स हो गया, ठीक है, या फिर एक्स की पावर वाई हो गया, या फिर साइन वाई की पावर कॉस एक्स हो गया, ठीक है। कोई भी एक्स वाई वाली टर्म होगी हमारे पास, जरूरी नहीं सिर्फ ट्रिगो के लिए, जैसे लॉग एक्स की power x cube plus one हो गया, ठीक, कुछ भी आपके पास, मतलब बेस भी जो है वो क्या है, एक्स या वाई वाली टर्म, और जो पावर है वो भी क्या है, एक्स या वाई वाली टर्म, तो उसका डेरिवेटिव आपके पास लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से ही पॉसिबल हो पाता है। पहला तो एक आप यहां यूज करोगे, दूसरा कि जब आपके पास व्हेन या तो क्वोशेंट रूल या फिर जो आपका प्रोडक्ट रूल है वो क्या हो जाए, वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाए, ठीक है। तो आप वहाँ पे लॉग का यूज आसानी, लॉग का यूज करके अपने डेरिवेटिव वाला पार्ट बहुत आसान कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आपके पास कोई function which is under root of जैसे x plus one into x plus two upon में x plus three into x plus four into x plus five, इस तरह से सपोज करो कि आपको फंक्शन जिसको आपको डिफरेंशिएट करना है, तो अगर आप चेन रूल देखोगे तो सबसे पहले आप पूरे अंडर रूट का डेरिवेटिव करोगे, फिर अंडर रूट के इसमें इसमें क्वोशेंट रूल लगाओगे, फिर जब उसमें आप न्यूमरेटर का डेरिवेटिव करोगे तो उसमें प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, फिर डिनोमिनेटर के डेरिवेटिव के लिए आपको, अ, क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन, इन, इनमें ट्रिपल प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, फिर डिनोमिनेटर का स्क्वायर करना पड़ेगा क्वोशेंट रूल के वाला, तो कितना कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन यूज करते हैं। अब लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन कैसे यूज करते हैं, उसके लिए हमारे को क्या यूज करने पड़ेंगे, बेसिक फॉर्मूले ऑफ, बेसिक फॉर्मूले ऑफ लॉगरिथम हमारे को अच्छे से याद होने चाहिए, ठीक है, because ये आपके पास बार बार यूज होंगे, बेसिक फॉर्मूले ऑफ लॉगरिथम। अब ये बेसिक फॉर्मूले में क्या क्या आएगा भाई, तो देखते हैं। सबसे पहला कि अगर लॉग के आप पास, ठीक है, हमें पता बेटा कैलकुलस में हम लोग जो लॉग का बेस होता है वो एक्सपोनेंशियल रखते हैं, तो हर बार मैं ई मेंशन नहीं करूँगा, बाय डिफॉल्ट लॉग का बेस एक्सपोनेंशियल रख के ही इसको कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। तो लॉग बेस ए बी क्या बना बेटा हमारे पास, log a plus log b, ठीक है। आप लोग पहले से ही इसको पढ़ते आ रहे हैं, सबको अच्छे से याद है, बस अब आपको रिवाइज करना है। यहाँ पर लॉग ए बाई बी क्या होता है हमारे पास, log a minus log b. फिर log a raise to power जो b होता है it is b into log a. Then आपको याद रखना है कि लॉग ई हमेशा कितना होता है, वन, एंड लॉग वन कितना होता है, zero. Then e raise to power जो लॉग एक्स है it is always equal to x. Then बेटा आपको याद रखना है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि लॉग ए प्लस बी हो या फिर लॉग ए माइनस बी, ठीक है ना, इसका नो फॉर्मूला, इस सच एज सच कोई फॉर्मूला नहीं है जो आप लोग यूज करके लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन या फिर डिफरेंशिएशन में आप कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी लगाओगे, ठीक है बच्चे। इसको क्या करते हैं, गड़बड़ कर देते हैं कि इसको log a plus log b लिख देते हैं, तो इसलिए स्पेशली बता रहा हूं कि ये प्रॉपर्टीज कुछ नहीं होती बच्चे। लॉग ए माइनस बी को लिख देते हैं लॉग ए बाय बी, बेटा वो log a minus log b होता है लॉग ए बाय बी, तो ये गलतियाँ आपने नहीं करनी है, ठीक है। Then इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज आती है बेस चेंज फॉर्मूला, ठीक है, क्या जिसको हम बोलते हैं बेस चेंज फॉर्मूला, कि अगर आपको लॉग का बेस चेंज करना है तो बेटा दो तरीके होते हैं बेस चेंज करने के।
पहला क्या है कि जैसे अगर लॉग आपके पास बेस ए है, वैल्यू बी है, तो अगर आपको कोई न्यू बेस क्रिएट करना है, जैसे डेरिवेटिव में हमें पता है कि जो बेस है वो लॉग का एक्सपोनेंशियल रहना चाहिए, बट यहाँ पर बेस ए है, ठीक है, वैल्यू जो भी हो, तो उसको आप लोग एक्सपोनेंशियल बेस में चेंज कर सकते हो, log b by log a। तो that means आप बेस यहाँ पर कुछ भी लगा सकते हो, सेम बेस रहेगा, बट उसको चेंज करने का फॉर्मूला हमारे पास ये है, चाहे वो एक्सपोनेंशियल में रखो या किसी और में रखो। और कभी आपको अगर बेस और वैल्यू आपस में इंटरचेंज करनी है तो ये बन जाता है one by log base b value a, ठीक है। तो ये बेटा हमारे पास क्या है, दो बेस चेंज फॉर्मूला है, इसके बेस पर भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएँगे, ठीक है। अब लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन में आपको बेटा जो मैंने बता तो दिया कि भाई हमारे पास यूज कहाँ होती है, इसमें जो एक आपको ट्रिक याद रखनी है कि और करते कैसे, ये भी आपने डिटेल में पढ़ा हुआ है कि पहले अगर फंक्शन हमारा जिसको हमारे को डिफरेंशिएट करना है और वो वेरिएबल की पावर वेरिएबल की फॉर्म में है, तो आप वहाँ पर क्या करते हो, पहले आ, उसको y equal to something let करते हो, क्योंकि लॉग आपको बोथ साइड लेना होता है तो उसके लिए पहले इक्वेशन क्रिएट करनी पड़ती है। तो अगर जैसे आ गया आपको कि भाई find the derivative of x raise to power x, तो पहले हम लोग लिखेंगे let y is equal to x raise to power x, और फिर लॉग करके हम लोग जो प्रोसेस होता है उससे हम लोग डेरिवेटिव निकालेंगे, वो आपको अच्छे से आता है, ठीक है। तो मेन बात यह है कि भाई अगर आपको x की पावर x का डेरिवेटिव है तो वो बेटा क्योंकि बहुत कॉमन फंक्शन है तो उसका डेरिवेटिव आपको बाय हार्ट लर्न होना चाहिए। It is x raise to power x into one by one plus log x. ये डेरिवेटिव आपको बाय हार्ट लर्न होना चाहिए because ये कई जगह पर आपको डायरेक्टली यूज करोगे, ठीक है। तो x की पावर x का डेरिवेटिव ये होना चाहिए। अब ये आता कैसे है, वैसे तो हमारे को पता ही है कि हमने सीबीएसई में पढ़ा हुआ है इसको, बट सिर्फ एक पॉइंट समझाने के लिए अगर मैं आपको एग्जांपल लूं कि जैसे भाई y इक्वल टू एक्स की पावर x है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर सिर्फ x की पावर x होता कि हमारे को क्या करना है, फाइंड x की पावर x का डेरिवेटिव। अब क्योंकि सब्जेक्टिव तो है नहीं तो ये फाइंड वाइंड करके तो कुछ आएगा नहीं ऐसा, बट फिर भी समझाने के लिए हम लोग क्या करते हैं भाई, लेट करते हैं पहले कि y है हमारे पास x raise to power x, फिर हम लोग क्या करते हैं, टेकिंग लॉग बोथ साइड्स। अब हमें लॉग क्यों लेने की जरूरत पड़ी, क्योंकि हमें पता है कि ये वेरिएबल की पावर वेरिएबल की फॉर्म है, ठीक है। तो टेकिंग लॉग बोथ साइड्स ये बन गया लॉग y और ये बन गया log x raise to power x। जब तक चाहे लेफ्ट हैंड साइड हो चाहे राइट हैंड साइड हो, अगर लॉग की कोई भी एक प्रॉपर्टी लग रही है जो भी हमने बेसिक फॉर्मूले में पढ़ी है, तब तक आप डेरिवेटिव नहीं करोगे जब तक प्रॉपर्टी लग रही है। जब कोई प्रॉपर्टी नहीं बची लगने के लिए तो आप उसको डेरिवेटिव कर सकते हो। जैसे अभी यहाँ पे लॉग की प्रॉपर्टी लग रही है log a raise to power b, तो पहले प्रॉपर्टी अप्लाई करो, तो ये हो गया log y is equal to x into log x। ये जरूर याद रखना कि जो पावर आगे आती है वो मल्टीप्लाई होती है लॉग से, ठीक है, ताकि आपको याद रहे कि यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाना है। तो फिर हमने करा differentiating with respect to x, तो लॉग y का डेरिवेटिव हो गया one by y into d y by d x, और यहाँ पर अब प्रोडक्ट रूल लग जाएगा x as it is, log x का derivative one by x, फिर log x as it is, x का डेरिवेटिव वन, x से x cancel out, हमने y को भी उधर भेज दिया। सो that implies कि भाई dy by dx किसके इक्वल आ गया, y into one plus log x। अब बेटा फंक्शन में तो हमारे पास जो क्वेश्चन था उसमें तो कहीं y नहीं था, तो यानी आंसर आपको x के टर्म्स में ही छोड़ना पड़ेगा, तो वो आएगा x raise to power x into one plus log x। तो बेटा ये जो डेरिवेटिव है आपको वो डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। इसकी हेल्प से आप लोग कई जगह पर आप लोग डायरेक्ट डिफरेंशिएशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली ये वाला लॉजिक लगाओगे कि भाई x की पावर x का डेरिवेटिव क्या होता है, x raise to power x into one plus log x। तो ये तो बेटा था हमारा लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। फिर आता है हमारे पास अगर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, या फिर आप बोल सकते हो कि derivative of inverse trigonometric function. तो इसके लिए भी बेटा कोई अलग से फॉर्मूले नहीं है, जो मैंने स्टार्टिंग में इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक के फॉर्मूले बनाए हैं वो आपको अच्छे से याद रखनी है। बस इसमें एक बात आपको रूल याद रखनी है कि क्या, कि जो हमारे पास साइन इनवर्स करके जो ब्रैकेट में कुछ भी है या फिर कोई भी हमारे पास trigonometric inverse inverse trigonometric function है, उसमें जो उसकी वैल्यू है हमारे पास, ये क्या होनी चाहिए, सिंप्लीफाइड फॉर्म में होनी चाहिए। Simplified form wherever wherever possible, ठीक है। तो और वेयर एवर पॉसिबल का मतलब कि जहां जहां पॉसिबल हो कि भाई ये सिंप्लीफाई हो सकती है, तो पहले उसको आपको सिंप्लीफाई करना है, फिर डेरिवेटिव करना है, ठीक है। तो उसके लिए भी बेटा कुछ रूल है आपको याद रखना है। हमने इनवर्स ट्रिगो में पढ़े थे कि अगर वन प्लस एक्स स्क्वायर की फॉर्म है तो आपको एक्स को टेन थीटा लेट कर लो, या फिर आप कॉट थीटा भी लेट कर सकते हो, वो डिपेंड करता है क्वेश्चन में किस तरह से पूछा गया है। और अगर वन माइनस एक्स स्क्वायर है तो आप एक्स को साइन थीटा भी लेट कर सकते हो या फिर कॉस थीटा भी लेट कर सकते हो। Then अगर हमारे पास आपके पास क्वेश्चन में कहीं पर एक्स स्क्वायर माइनस वन की फॉर्म है तो आप एक्स को इसी तरह से सीकेंट थीटा या फिर कोसीकेंट थीटा भी लेट कर सकते हो। यही अगर चीज आपके पास a square plus x square की फॉर्म में है तो आप एक्स को ए टेन थीटा भी लेट कर सकते हो। यही चीज अगर a square minus x square की फॉर्म में है, सेम आप एक्स को ए साइन थीटा या फिर वही ए कॉस थीटा की फॉर्म में भी कर सकते हो, ठीक है। और इसी तरह से अगर ये x square minus a square की फॉर्म है तो आपको पता है कि आप एक्स को ए सीकेंट थीटा भी लेट कर सकते हो। बाकी जो मेन है सब्स्टिट्यूशन वो डिपेंड करती है कि आपके पास फंक्शन क्या है। कई बार फंक्शन आपके पास फॉर्मूले की तरह बन रहा होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर आपके पास y इस तरह से है कि भाई tan inverse three x minus x cube upon में, जैसे इसको ऐसे लिखो थ्री ए एक्स माइनस में ए एक्स का होल क्यूब अपॉन में one minus three a x का होल स्क्वायर, ठीक है, इस तरह से। तो हमारे को पता लग रहा है यहाँ पर है कि सब्स्टिट्यूशन किस हिसाब से करनी है कि भाई यहाँ पर एक फॉर्मूला बन सकता है, ठीक है। कैसे ये आ जाएगा आपके पास, मैं थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज कर रहा हूँ बिल्कुल प्रॉपर करने के लिए। ये आएगा आपके पास थ्री ए स्क्वायर एक्स और ये होगा ए क्यूब, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन में ये था। तो अब आप पुट करोगे एक्स को ए टेन थीटा, ठीक है। तो y क्या आ जाएगा मेरे पास, tan इनवर्स, तो ये हो जाएगा three a cube tan theta, ये तो है ए क्यूब एक्स है सिर्फ, नहीं हाँ ये आ जाएगा ए क्यूब, क्वेश्चन में थोड़ी सी मैंने गलती कर दी, यहाँ पर सिर्फ ये एक्स होना चाहिए। तो ये आ जाएगा आपके पास a cube tan cube theta upon में ए क्यूब तो है ही, माइनस थ्री, ये हो जाएगा थीटा, नहीं यहाँ पर ये थ्री ए थ्री अलग आएगा, मैंने क्वेश्चन ऐसे रैंडमली लिया था। ये आ जाएगा a cube minus three a x square, हाँ अब ठीक रहेगा बिल्कुल। तो ये आ जाएगा अब हमारे पास three a as it is, x square का मतलब हो गया a square tan square theta, ठीक है। आप लोग समझ रहे हो कि हम लोग इसमें टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला बताना चाह रहे हैं। अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से सब में से ए क्यूब कॉमन आ जाएगा, वो बनेगा ए क्यूब, ये बचेगा three tan theta minus tan cube theta upon में डिनोमिनेटर में से भी ए क्यूब कॉमन आ गया, तो one minus three tan square theta, ये ए क्यूब से ए क्यूब कैंसिल आउट, और ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास tan इनवर्स टेन थीटा का। तो y क्या बचा, सिर्फ थीटा, और थीटा की वैल्यू हम यहां से निकाल सकते हैं कैसे, x by A equal आ जाएगा tan theta के, तो वहां से tan inverse x by a। तो अब आप इसका डेरिवेटिव आराम से कर सकते हैं, बिकॉज हमें पता है कि tan इनवर्स x का डेरिवेटिव होता है tan one upon one plus x square. तो यहां पर ये आसान है क्योंकि x की जगह पर सिर्फ x बाई ए है, बट यहां पर सोचो अगर आप इसको डायरेक्ट करते तो वन अपॉन वन प्लस इस पूरे का स्क्वायर और फिर क्वोशेंट रूल लगा के इसका डेरिवेटिव, तो कितना ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाता क्वेश्चन आपका। बट आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में सब्स्टिट्यूशन की हेल्प से इसको सिंप्लीफाई करके फिर सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। पर जहां पर सब्स्टिट्यूशन नहीं पॉसिबल तो वहां पर हम लोग फिर डायरेक्ट भी करते हैं, ठीक है। फिर बेटा इसमें लास्ट आता है हमारे पास derivatives of, derivatives of parametric functions, ठीक है। तो पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं बेटा कि पैरामेट्रिक फंक्शंस क्या होते हैं, फिर देखते हैं कि उनका डेरिवेटिव हम लोग कैसे करते हैं। तो अगर बेटा हम पैरामेट्रिक फंक्शंस की बात करें तो वो इस तरह से फंक्शंस होते हैं जहां पर x और y आपस में डायरेक्टली रिलेटेड नहीं होते, but through a common variable वो आपस में रिलेटेड होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे x equal to a sine theta और y equal to b sine, b cos theta हो गया, तो x और y का आपस में कोई रिलेशन नहीं है, but through a common variable theta वो आपस में क्या है, रिलेटेड है। तो अगर मुझे डेरिवेटिव फाइंड करना है y का विद रिस्पेक्ट टू x, यानी कि हमेशा की तरह अगर हमारा टारगेट है dy by dx, तो वो पैरामेट्रिक फंक्शन में कुछ इस तरह से किया जाता है। कैसे? कि हमारे पास जो कॉमन वेरिएबल है ना दोनों में, पहले हम x को भी और y को भी उसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर लेते हैं। तो x को डिफरेंशिएट करा हमने विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो जैसे y का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में dy by dx होता है ना, वैसे ही बेटा x का डेरिवेटिव थीटा के रिस्पेक्ट में बनेगा dx by d theta. तो फिर a as it is रहा क्योंकि कांस्टेंट है, मल्टीप्लाई हो रहा है तो as it is, sin theta का डेरिवेटिव आ गया cos theta का। अब क्योंकि हम लोग थीटा के रिस्पेक्ट में ही कर रहे हैं तो थीटा का डेरिवेटिव आपको अलग से करने की जरूरत नहीं है। अगर आप करोगे तो वो डी थीटा अपॉन में डी थीटा आ जाएगा जो कि वन हो जाएगा, जैसे d x upon d x हमने करा था। सेम बेटा हमारे पास यहाँ पर y का डेरिवेटिव हो जाएगा dy by d theta, b as it is cos theta का माइनस साइन थीटा। अब जो हमारा मेन टारगेट है dy by dx जो हमें फाइंड आउट करना है, वो हमें कैसे मिलता है कि अगर आप dy by d theta को डिवाइड कर दो किससे, dx by d theta से, क्योंकि d theta से d theta cut जाएगा तो बचेगा क्या, dy by dx ही। तो ये हमारे पास लॉजिक रहता है। तो ये आ गया बेटा dy by d theta numerator में, dx by d theta denominator में। तो ये आ गया माइनस बी बाई ए, ये साइन बाय कॉस क्या बन गया हमारे पास, tan theta. तो बेटा इस तरह से करी जाती है हमारे पास पैरामेट्रिक फंक्शंस की डिफरेंशिएशन, जिससे हम लोग dy by dx तक पहुंचते हैं। एक जो इंपॉर्टेंट बात हमने सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में भी याद की थी कि फॉर हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, चलो हम सेकंड ऑर्डर की बात करें अगर, फॉर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव याद रखना, for second order derivative in parametric functions, in parametric functions जो बात आपने याद रखनी है वो क्या याद रखनी है, बात क्या है कि जो हम लोग हर बार भूल जाते हैं, जैसे dy by dx है, इसका मुझे दोबारा डेरिवेटिव करना है तो यानी वो बनेगा d square y by d x square. तो आप बोलोगे सर उसके लिए क्या करो, minus b by a tan theta का डेरिवेटिव कर दो क्या, secant square theta, that's it. But गलत, क्योंकि जब मैं सेकंड टाइम डिफरेंशिएट कर रहा हूं तो मैं इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तभी ये मेरे पास क्या बनेगा d square y by d x square. और अगर मैंने एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करा है तो इस समय थीटा वेरिएबल है तो मुझे d theta by d x भी करना पड़ेगा। तो ये जो d theta by d x है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो for second order derivative in parametric functions do not forget to derivate common variable with respect to x. तो को, कोई भी कॉमन वेरिएबल हो, चाहे वो थीटा हो तो d theta by d x multiply करना है आपने, अगर वो टी की फॉर्म में है तो d t by d x आपने मल्टीप्लाई करना है। ये बिल्कुल बेसिक बात है बेटा जो आपको अच्छे से याद रखनी है ताकि आपके क्वेश्चन में गलती ना हो, ठीक है। और आपको ऑप्शंस ऐसे मिलेंगी कि जो आपके पास बिना डी थीटा के डी एक्स वाले करे होगी, तो आप लोग फटाफट उससे टेम्प्टेड होकर उस पर मार्क करके गलती कर दोगे। क्लियर बच्चे? चलिए तो विद दिस अब हम लोग यहाँ पर टॉपिक तो पूरा हो गया, अब हम लोग क्वेश्चन से बेटा इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस के साथ।
अब बेटा क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास कि द पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, तो मतलब हमारे को डिसकंटिन्यूटी बतानी है कि पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी मतलब कि कितने पॉइंट, कौन से पॉइंट पर हमारे पास जो फंक्शन है वो हमारा डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास रैशनल फंक्शन की डिसकंटिन्यूटी का कॉन्सेप्ट यूज होगा कि अगर हमारे पास एक रैशनल फंक्शन है, मतलब जो फंक्शन हमारे पास न्यूमरेटर अपॉन में डिनोमिनेटर की फॉर्म में है, तो उसमें जो डिनोमिनेटर है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो याद रखना कि फॉर रैशनल फंक्शन मतलब वो फंक्शन जो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर की फॉर्म में है, आपको याद रखना है कि जो डिनोमिनेटर है it must not be equal to zero. तो यानी कि अगर एफ ऑफ एक्स को हमारा कॉन्टिन्यूस होना है, सबसे पहले उसको इवन कॉन्टिन्यूस से पहले डिफाइंड होने के लिए भी जो उसका डिनोमिनेटर है it should not be equal to zero, तो x should not be equal to five. तो यानी कि अगर x की वैल्यू फाइव हो गई तो हमारे पास जो फंक्शन है वो कॉन्टिन्यूस नहीं होगा, क्योंकि उस पॉइंट पर फंक्शन डिफाइंड ही नहीं होगा, ठीक है ना। तो हमारे पास x is equal to, जो x should not be equal to five, और या फिर हम बोल सकते हैं कि जो x इक्वल टू फाइव है वो क्या है, इस पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। तो यानी कि हमारे पास आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऐसे ही बेटा सेम क्वेश्चन है अगेन, आपके पास एक रैशनल फंक्शन है, ठीक है। अब ये हमारे पास अगेन हमें बताना है कि कितने पॉइंट्स पर डिसकंटिन्यूअस होगा, ठीक है। कितने पॉइंट्स पूछे, कौन से पॉइंट है वो नहीं बताने, बट ये बताने कितने पॉइंट्स पर वो डिसकंटिन्यूअस होगा। अब यहां पर बच्चे कई लोग क्या करेंगे कि जैसे ऊपर हमारे पास फोर माइनस एक्स स्क्वायर है, तो डिनोमिनेटर में से आपने क्या करा जी, एक्स कॉमन लिया, तो ये भी बन गया फोर माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये फोर माइनस एक्स स्क्वायर से फोर माइनस एक्स स्क्वायर कट गया, बचा क्या हमारे पास वन बाई एक्स। तो अब वो क्वेश्चन को वन बाई एक्स के हिसाब से सॉल्व करेंगे, बट आपको ये याद रखना बेटा कि डोमेन का मतलब होता है जो एक्स की वैल्यू है, तो उसके लिए फंक्शन हमारे पास ये रहेगा। अगर हमें रेंज फाइंड आउट करनी होती तो हम लोग ये वाला कॉन्सेप्ट यूज कर सकते थे, बट फॉर डोमेन यानी कि जो क्वांटिटी है आपको वो पूरे का पूरा डिनोमिनेटर एज इट इज देखना पड़ेगा। तो अब हमारे पास डिनोमिनेटर में है four x minus x cube, तो it should not be equal to zero. तो यहां से हमारे पास एक्स कॉमन आया, तो इसका मतलब four minus x square should not be equal to zero. तो यानी कि एक तो x not equal to zero होना चाहिए हमारे पास, और दूसरा four minus x square should not be equal to zero. तो यानी कि x square should not be equal to four, so x should not be equal to plus minus two. तो यानी कि तीन पॉइंट्स हैं जो हमारे पास x पर नहीं होने चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, प्लस टू नहीं होना चाहिए और माइनस टू होना चाहिए। तो यानी ये जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस बनेगा कितने पॉइंट्स पर, एट एग्जैक्टली थ्री पॉइंट्स, ठीक है। बट अगर बच्चे जो मैं पहले बता रहा था कि कुछ बच्चे ऐसे भी कर सकते हैं कि फोर माइनस एक्स स्क्वायर ऊपर है, नीचे से एक्स कॉमन लिया, फोर माइनस एक्स स्क्वायर करा, इसको कैंसिल आउट करा, बचा वन बाय एक्स। तो वो बोलते हैं कि जी one by x not equal to zero. तो यानी सिर्फ एक ही पॉइंट हमारे पास डिसकॉन्टिन्यूस पे आता, वो था x इक्वल टू जीरो, कि अगर x इक्वल टू जीरो होता तो वो हमारे पास फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस होता, तो आप आंसर बोलते कि भाई एग्जैक्टली वन पॉइंट, तो वो गड़बड़ हो जाता। तो इसलिए बेटा ध्यान रखना कि अगर आप रेंज के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो आप इस तरह से सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बट डोमेन के लिए पूरा डिनोमिनेटर आपको एज it is लेना है, ठीक है। तो ये गलत है हमारे पास। ओके बेटा, देन आपके पास आ रहा है बेटा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, ठीक है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन आप सबको अच्छे से पता होगा, बट अगर नहीं पता तो मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूं। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या कहता है कि अगर आपके पास जीरो से लेकर आप वन के बीच में, जीरो से लेकर अगर आप वन के बीच में कोई भी वैल्यूज पुट करते हैं तो जो आपका आंसर है वो जीरो ही आएगा। बट जैसे ही आपने वन पुट करा तो आपका आंसर क्या शिफ्ट हो जाएगा, वन। फिर वन से लेकर टू तक आपका आंसर वन रहेगा। वन से लेकर टू तक कोई भी वैल्यू पुट करो, वन से लेकर टू तक कोई भी वैल्यू पुट करने का मतलब, जैसे मैं वन पॉइंट टू पुट कर रहा हूं तो आंसर क्या आएगा, वन। मैंने वन पॉइंट फाइव पुट करा तब भी आंसर क्या आएगा, वन। मैंने वन पॉइंट नाइन पुट करा तो भी आंसर क्या आएगा, वन। बट जैसे ही मैंने टू पुट करा तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, टू। तो यानी जैसे ही टू पुट करा तो आंसर वन नहीं रहा, आंसर क्या बन गया, टू बन गया। फिर थ्री तक वो एज इट इज चलेगा, बट जैसे ही थ्री पुट करूंगा तो मेरा आंसर थ्री नहीं, आंसर टू नहीं थ्री रहेगा। बट अगर मैं two point one, two point two, two point three कुछ भी पुट करूंगा, मेरे पास आंसर क्या रहेगा, टू ही रहेगा। तो बेटा ये हमारा होता है क्या, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। ऐसे बेटा अगर आपके पास नेगेटिव वैल्यूज है, मतलब अगर हमारे पास है माइनस वन से जीरो, तो हमारी वैल्यू क्या रहेगी, माइनस वन रहेगी। बट जैसे ही जीरो पुट करा जाएगा तो वो जीरो हो जाएगी। And same goes for minus two and, uh, uh, क्या बोलते हैं, माइनस थ्री एंड सो ऑन। तो यानी जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है ये हमारे पास हमेशा क्या होता है, डिसकॉन्टिन्यूअस होता है। कहां पर, at integral point, at integral point. क्योंकि आप देख सकते हैं कि अगर मैं जीरो से स्टार्ट कर रहा हूं तो मुझे पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, बट जैसे ही मैंने वन पुट करा, मैं जीरो पुट कर रहा हूं, zero point one, zero point two, zero point three, zero point four and so on, मैं जीरो पॉइंट समथिंग कुछ भी पुट कर रहा हूं, आंसर हमेशा जीरो आएगा। बट जैसे ही इंटीग्रल वैल्यू वन आएगी तो वो आंसर वन बन जाएगा। तो यानी वन को लिए हमारे को पेन उठाना पड़ा। और आपको पता है continuity का मतलब ही होता है कि अगर मैं किसी भी फंक्शन का कर्व ड्रॉ कर रहा हूं, उसका ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूं, उसमें अगर मुझे पेन उठाना पड़ जाए तो दैट मीन्स वो फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस नहीं है। और जिस पॉइंट पर पेन उठाना शुरू, अ, पड़ जाए वो हमारे पास होता है पॉइंट ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी। तो वन पर, टू पर, थ्री पर, जीरो पर, माइनस वन पर, माइनस टू पर, हर एक इंटीग्रल पॉइंट पर मुझे पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी, तो मतलब वहां पर मेरा फंक्शन क्या हो जाएगा, डिसकॉन्टिन्यूअस हो जाएगा। ठीक है, तो आपसे पूछा कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस कब रहेगा, तो फोर पे नहीं रहेगा, माइनस टू पे नहीं रहेगा, वन पे नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि सारे इंटीजर्स हैं।
तो आंसर हमारा क्या आएगा, 1.5, क्योंकि अगर मैं 1.5 पुट करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या रहेगा, 1 ही रहेगा। तो यानी 1 से लेकर 2 तक के बीच में मेरे पास आंसर 1 रहेगा, 1.5 पर भी क्या रहेगा, 1। तो उस पर मुझे पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, तो इसका मतलब उस पॉइंट पर फंक्शन क्या है मेरा, कॉन्टिन्यूअस है। ठीक है बेटा, तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन तंग करता है, इसलिए इसका मतलब बेटा बड़े अच्छे से क्लियर होना चाहिए आपको। फिर कह रहा था number of points at which the function is not continuous. Again बेटा रैशनल फंक्शन है तो डिनोमिनेटर क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। इस बार डिनोमिनेटर में है x minus greatest integer function x, तो यानी कि जो आपके पास x है it should not be equal to greatest integer function x। तो जब जब x और greatest integer function x equal होंगे तो हमारा फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा, कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा। अब x और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन x कब इक्वल होते हैं कि इट इज, क्या बोल सकते हो कि x should not be equal to x, तो that means कि जो x है should not belong to integral values, because हमें पता है मैं 1 पुट करूंगा तो हमारे पास वो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन 1 के इक्वल आ जाएगा, बट अगर मैं 1.2 पुट करता हूं तो वो किसके इक्वल आता है मेरे पास, 1 के। ठीक है ना, तो यानी कि हमारे पास जो x है और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन x है वो इक्वल नहीं है, बिकॉज हमने पुट करा है 1.2 और रिजल्ट आया है 1। ठीक है, तो दैट मीन सिर्फ इंटीग्रल पॉइंट पर हमारे पास फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। तो यानी कि हमारे पास कितने पॉइंट्स हो गए, अब उसने ये नहीं पूछा कि कौन से पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस होगा, उसने पूछा है कितने पॉइंट्स पर डिसकंटिन्यूअस होगा। और अगर x इंटीग्रल पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस है तो उसका मतलब कितने पॉइंट्स हो गए, इनफाइनाइट पॉइंट्स। तो यानी कि हमारे पास नन ऑफ दीज आ गए कि हमारे पास क्या हो गए, इनफाइनाइट पॉइंट हो गए। ठीक है, बिकॉज हमारे पास इनफाइनाइट इंटीजर्स है। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि x is, sorry, f of x is not continuous at infinite points. क्यों? बिकॉज जब जब इंटीजर होगा तो आपके पास फंक्शन क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस। और इंटीजर कब हो सकता है, तो भाई इनफाइनाइट वैल्यूज है, है ना, 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे चलते रहो, फिर 0 माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4 माइनस 4 चलते रहो, तो इनफाइनाइट वैल्यूज है, तो यानी नन ऑफ दीज हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है बेटा कि आपको कांस्टेंट के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है जिस पर फंक्शन कॉन्टिन्यूस हो। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आप ऑलरेडी सीबीएसई में प्रैक्टिस कर चुके हो। हमें पता है कि भाई continuity के लिए हमारे पास जो एलएचएल है और आरएचएल इक्वल होना चाहिए। ठीक है ना, आपके पास एलएचएल इक्वल होना चाहिए किसके, आरएचएल के, और वो इक्वल होना चाहिए किसके, एफ ऑफ ए के। ठीक है, तो ये तो हमारे पास प्राइम कंडीशन है किसकी, किसी भी फंक्शन के कॉन्टिन्यूस होने की। अब जब भी बेटा इस तरह से कांस्टेंट वाला क्वेश्चन आएगा तो हम एक एफ ऑफ ए तो जरूर रखेंगे। अब एलएचएल रखना है या आरएचएल रखना है वो आपको क्वेश्चन खुद गाइड करेगा। अब इस क्वेश्चन में क्योंकि x not equal to zero है तो इसका मतलब एलएचएल भी यही है और आरएचएल भी यही है।
मतलब एल एच एल में भी यही फंक्शन पुट होगा और आर एच एल में भी यही फंक्शन पुट होगा, तो आप कोई सा भी ले सकते हो, मर्जी आपकी है। तो मैं लेके चल रहा हूं कि भाई R H L equal to, और जिस पॉइंट पर हम चेक कर रहे हैं इस बार वो जीरो है, तो एफ ऑफ जीरो, तो एफ ऑफ जीरो तो हो गया के, आर एच एल का मतलब हो गया limit x approaches to zero one minus cos four x upon eight x square. ठीक है, अब क्योंकि बेटा हमारे पास पूरा सब्जेक्टिव वे में तो सॉल्व करना नहीं है, आप सीधा डायरेक्टली आपको पता है यहाँ पर आप x को जीरो प्लस एच लिखते हो, फिर नई लिमिट बनाते हो। अब जीरो प्लस एच का मतलब होता है एच ओनली, हमें याद है ना कि हम लोग क्या करते रहे कि ये आर एच एल का मतलब जीरो प्लस है, तो उसको हम लिखते रहे put x equal to zero plus h where h approaches to zero. तो इससे मैं पहला क्वेश्चन क्योंकि अभी इस टाइप का है तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ, वरना आप डायरेक्टली लिख के चल सकते हो बेटा, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, कोई पूछने नहीं वाला कैसे करा। तो one minus cos four h upon में एट एच, ठीक है। तो वो जो आपका जो सिंपल वर्किंग होती है वो अब यहाँ पर कंडीशन जरूरी नहीं है, आपको सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर लाइफ लाइन बन रही है बेटा हमारे पास, ठीक है ना, याद रखो कैलकुलस पे मोस्टली जहां पर हमारे को वन माइनस कॉस थीटा दिखाई दे या वन प्लस कॉस थीटा दिखाई दे तो आपको ये लाइफ लाइन फॉर्मूला लगाने हैं, ठीक है। इनको मैं लाइफ लाइन फॉर्मूला बोलता हूँ बिकॉज बहुत जगह आपको बचाती है तगड़े क्वेश्चन से ये, जहां पर क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो वन माइनस कॉस थीटा हो जाता है two sine square theta by two और वन प्लस कॉस थीटा हो जाता है two cos square theta by two. तो वो हमने बेटा फॉर्मूला यूज करा, ठीक है। ये चल रहा है limit h approaches to zero, one minus cos theta क्या हो गया two sine square theta by two, मतलब जो भी एंगल है उसका आधा कर दो, हाफ कर दो, तो फोर एच का आधा हो गया टू एच, और ये अपॉन में eight h square equal to k, ये टू वन जा टू फोर जा, ठीक है। अब इसको देखो क्या बनाइए, साइन स्क्वायर का मतलब हो गया साइन इंटू साइन, ठीक है, स्क्वायर का मतलब दो बार ही है, और नीचे क्या है फोर एच स्क्वायर, उसमें से टू एच मैंने एक रखा, टू एच एक रखा, ये किसके इक्वल है कि लिमिट चल रही है वो हम बार बार नहीं लिख रहे। हमें पता है कि भाई एक फॉर्मूला है सिंपल सा लिमिट्स का कि limit theta tends to zero sine theta by theta किसके इक्वल होता है वन के, तो वो प्रॉपर्टी यूज करी, ये भी वन ये भी वन, तो भाई के किसके इक्वल आ गया हमारे पास वन के इक्वल आ गया, क्वेश्चन खत्म, ऑप्शन ए मेरा आंसर बन गया। सिंपल सी बात बेटा। तो वही क्वेश्चन जो आप सीबीएसई में करते ना, बस आपको अब वो क्विकली करने हैं। ये तो पहला क्वेश्चन था इसलिए मैंने पूरा डिटेल में समझाया, बट आप तो क्वेश्चन को सीधा यहीं से फंक्शन से करना शुरू कर दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो tan x है वो कॉन्टिन्यूअस कब नहीं होता। तो बेटा इसलिए जैसे ये एग्जांपल लिया मैंने tan x का, आपको सारे फंक्शन याद होने चाहिए, ठीक है, चाहे वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो चाहे वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो। तो आपको क्या करना है, रिमेंबर फॉर एवरी ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ठीक है, for every, for every trigonometric function and inverse trigonometric function, ठीक है, ये काम आपने साथ साथ खुद करना है। तो हमें पता है कि जो tan है वो 90 डिग्री पर डिफाइंड नहीं होता। अब 90 डिग्री पर क्यों नहीं डिफाइंड होता? Because tan x का मतलब क्या होता है, sin x by cos x। Again अब ये एक रेशनल फंक्शन बन गया, तो cos x should not be equal to 0। तो हमें पता है कि cos 0 कब नहीं होता, तो ये odd multiples of pi by two पर 0 होता है। तो यानी कि ये odd multiple of pi by two नहीं होना चाहिए, because two n plus one, sorry two n plus one not one by two, because जो टू एन प्लस वन है वो रिप्रेजेंट करता है ऑड, क्योंकि टू एन क्या रिप्रेजेंट करता है इवन, ठीक है। हमें पता ना भी कोई भी नंबर अगर टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, इवन। और अगर आप एक इवन नंबर में वन ऐड कर दोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो हमेशा क्या बनेगा, ऑड। तो टू एन हमेशा इवन की फॉर्म होती है। टू एन चाहे प्लस वन करो चाहे माइनस वन करो, वो हमेशा ऑड नंबर्स की फॉर्म रहती है। तो यानी इसका आंसर क्या आएगा कि only odd multiples of pi by two, कि भाई पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पर, ठीक है, इवन मल्टीपल पर नहीं, क्योंकि इवन मल्टीपल क्या हो गया, मतलब हो गया two into pi by two, तो वो पाई रह जाएगा, ठीक है। तो odd multiples of pi by two पर हमारे पास जो tan x है वो कॉन्टिन्यूअस नहीं होता है। The value of k for which, which makes the function continuous, तो बेटा सेम काम है continuity वाला, और इस बार भी इक्वल टू और नॉट इक्वल टू के टर्म्स में, मतलब एल एच एल भी यही है, आर एच एल भी यही है। तो taking R H L equal to f of zero, ठीक है, अब थोड़ा सा डायरेक्ट करेंगे बेटा, ये बनेगा लिमिट, मैं सीधा एच की टर्म्स में कर रहा हूं, h approaches to zero, h into sine one by h equal to k, ठीक है, बिकॉज जीरो पे चेक कर रहे हैं और आर एच एल में हमारे पास जीरो का मतलब होता है, अ, limit x approaches to zero plus, तो उसको हम ठीक करके इस तरह से लिखते हैं हमेशा कि अगर जीरो प्लस है तो put x equal to zero plus h, और एच को हमेशा जीरो, अ, अप्रोच करवाना है। ऐसे ही एल एच एल का मतलब हो गया क्या कि जो लिमिट है वो x approaches to zero minus है, तो हम लोग पुट करवाएंगे x को जीरो माइनस एच, और एच हमेशा क्या अप्रोच करेगा, जीरो, ठीक है बेटा। अब इसको कैसे सॉल्व करना, बड़ा ध्यान समझना। तो इसमें मैंने क्या करा, अ, एच से मल्टीप्लाई कर दो, एक एच से मल्टीप्लाई करा और एक एच से डिवाइड करा, नहीं हम यहाँ गलत लिख रहे हैं, अच्छा हाँ, इसमें चलो थ्योरम लगा दो, इसको दो पार्ट में ब्रेक कर दो, limit sine limit h approaches to zero और ये आ गया h into limit h approaches to zero sine one by h, इसको ऐसे तोड़ दो, ठीक है, ये इक्वल टू के है। अब ये तो हमारे को पता है कि कितना हो गया, ये तो हो गया कितना, जीरो। अब ये साइन फंक्शन है, साइन फंक्शन हमारे पास हमेशा डिफाइंड रहता है, मैं मतलब उसकी वैल्यू माइनस वन से बीच के बीच में आती है, बट वो हमेशा डिफाइंड रहता है, कभी नॉट डिफाइंड नहीं होता है, चाहे आप एंगल में कुछ भी पुट करो। तो यानी हम बोल सकते हैं यहाँ पर क्या कि इसकी वैल्यू ऑसिलेट करेगी between minus one and one, because हमें पता है कि जो साइन फंक्शन की रेंज होती है वो माइनस वन से वन तक होती है, तो आप एंगल कुछ भी पुट करते रहो टिल जो मर्जी वैल्यू आ रही है, ठीक है, अप टू इन्फिनिटी, पर आंसर आपका माइनस वन से वन के बीच में आएगा, और, और उसके साथ मल्टीप्लाई कौन होगा, जीरो। तो यानी के की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, zero, because zero into something क्या बन जाएगा वो जीरो। तो ऑप्शन ए मेरा आंसर आ गया। क्लियर बेटा? चलिए देन अगेन आपको एक कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, सेम एल एच एल भी यही है, आर एच एल भी यही है। तो अगेन मैंने लिखा कि भाई एल एच एल इक्वल है, इस बार जो पॉइंट चेक करना है हमारे को continuity के लिए वो है एक्स इक्वल टू थ्री। तो आर एच एल का मतलब हुआ लिमिट, मैं सीधा एच टेन टू कर रहा हूं, ठीक है, और जहां जहां, क्योंकि अब ये हमारे पास थ्री पर चेक हो रहा है, तो यानी एक्स होगा हमारा, एक्स अप्रोच करेगा हमारा थ्री प्लस, तो हम लोग पुट क्या करवाएंगे एक्स को, थ्री प्लस एच। तो जहां जहां एक्स है वहां पर हमने क्या लिख दिया, थ्री प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस ये आ गया बेटा सिक्स का स्क्वायर, इस एक्स की जगह पर three plus h minus three, ठीक है ना, अपॉन में, अपॉन में एक्स माइनस थ्री, ये कुछ क्वेश्चन में गड़बड़ है, ये आएगा एक्स प्लस थ्री, या फिर चलो इसमें हाँ एक काम करो, सीधा पहले क्या करो सिंप्लीफाई कर दो, क्वेश्चन सही है बिल्कुल, कि ये x प्लस जो भी लिमिट चल रही है बेटा हमारे पास, मैं लिमिट नहीं लिख रहा, इसको आपने सिक्स का स्क्वायर लिखा, ठीक है, लिमिट चाहे आप बाद में चेंज कर देना। और एफ ऑफ थ्री हमारे पास इक्वल है टू इंटू में three plus one, because f of three का मतलब क्या हुआ, जो एक्स इक्वल टू थ्री है उसमें के की वैल्यू आप वन पुट कर दो, तो ये क्या बनेगा हमारे पास, यहाँ पर a square minus b square लगा दिया हमने, x plus three minus six, x plus three plus six upon x minus three equal to six plus one. तो ये आएगा बेटा हमारे पास एक्स माइनस थ्री इंटू में x plus nine upon x minus three, sorry two k plus one. अच्छा हमने के की जगह पे वन क्यू थ्री क्यों लिख दिया, ये टू के प्लस वन ही रहेगा, मुझे लगा वो टू एक्स प्लस वन है, सॉरी ये बेटा टू के प्लस वन ही रहेगा, मुझे लगा ये कि एक्स है ये। तो एक्स माइनस थ्री से एक्स माइनस थ्री तो कैंसिल हो जाएगा, और ये चल रहा है हमारे पास एक टू के प्लस नाइन। अब क्योंकि लिमिट जो थी वो हमारे पास थ्री थी, तो यहाँ पर आप एक्स की जगह पे थ्री पुट कर दो, तो three plus nine equal to two k plus one, so twelve minus one आ गया टू के, तो के आ गया हमारे पास इलेवन बाय टू।
तो बिल्कुल हमने डायरेक्ट यूज, अ, क्या बोलते हैं कि डायरेक्ट आइडेंटिटी का यूज करके यानी सिंप्लीफिकेशन का कॉन्सेप्ट यूज करके सॉल्व करा है, ठीक है। अब हमें पता है कि अगर लिमिट की बात हो तो भाई लिमिट क्या चल रही है हमारी हर जगह, x approaches to three plus, ठीक है। तो थ्री प्लस का मतलब है कि जो x है वो थ्री प्लस एच के इक्वल है और h अप्रोच कर रहा है जीरो। तो अगर मैं h को जीरो पुट करूँगा इसमें तो मतलब मुझे x की जगह पर थ्री पुट कर देना सिंपली, ठीक है। जब आप सब्जेक्टिव में सॉल्व करते हो तो आपको हर एक स्टेप पर लिमिट लिखनी होती है और ये लिमिट चेंज आपको शो करनी होती है, बट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में हम लोग डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा सीधा k equal to eleven by two. Next function पर आपके पास mod x minus three continuous on. तो मॉड फंक्शन जो बेटा आपको याद रखना है हमेशा क्या होता है भी, अगर आपके पास f of x equal to mod x function है तो जो मॉडुलस फंक्शन है वो क्या है हमारे पास हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है। It's always continuous, always continuous on R, ठीक है, बट नॉट डिफरेंशिएबल। बट ये डिफरेंशिएबल कब नहीं होता, एट क्रिटिकल पॉइंट। और क्रिटिकल पॉइंट मतलब जो मॉड के अंदर है उसको इक्वल टू जीरो पुट कर दो। तो ये जो हमारे पास mod x minus three function है, तो ये हमारे पास क्योंकि मॉड फंक्शन है तो कॉन्टिन्यूस तो हमेशा रहेगा, किस पर, एवरी रियल नंबर पर। बट अगर मैं बात करूँ कि भाई x माइनस थ्री है, तो अगर आप x माइनस थ्री को जीरो पुट करोगे तो x क्या आएगा, थ्री। तो इस पॉइंट पर क्या है, नॉट डिफरेंशिएबल, ठीक है, नॉट क्या है ये, डिफरेंशिएबल। बट हमारे पास क्या है, कॉन्टिन्यूस तो हमेशा ही है। तो मॉड के अंदर की जो क्रिटिकल वैल्यू होती है, मतलब उसको जो जीरो पुट करके हमारे पास x की वैल्यू आती है, मॉड फंक्शन उस पर क्या होता है, डिफरेंशिएबल नहीं होता, बट कॉन्टिन्यूस तो रहता ही रहता है। और इस पॉइंट के अलावा भी हर जगह पर क्या होता है, डिफरेंशिएबल भी होता है। नेक्स्ट बेटा अब आपके पास दो मॉड आ गए, ठीक है। हमें पता है कि भाई मॉड एक्स क्या है, कॉन्टिन्यूस है, मॉड एक्स माइनस वन भी क्या है, कॉन्टिन्यूस है। तो बेटा अगर दो फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो उनका एडिशन भी आपस में या फिर सब्ट्रैक्शन भी आपस में क्या रहेगा, हमेशा कॉन्टिन्यूस रहता है। तो ये continuous on every real number. तो इस मॉड एक्स हर रियल नंबर के लिए कॉन्टिन्यूस है, डिफरेंशिएबल नहीं है at x equal to zero. Same mod x minus one हमेशा कॉन्टिन्यूस है बट डिफरेंशिएबल नहीं है at x equal to one. But उन दोनों का सम जो हमेशा रहेगा वो भी क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूस रहेगा, डिफरेंशिएबल की अभी हम बात ही नहीं कर रहे। फिर क्या कह रहा था, differentiability of the continuous function always works on. तो कोई भी अगर आपके पास फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा, उसके लिए हमेशा बेटा उसको ओपन इंटरवल में चेक किया जाता है, क्लोज इंटरवल में उसको continuity के लिए चेक किया जाता है। ओपन इंटरवल में हमेशा क्या किया जाता है बेटा, continuity के लिए चेक किया जाता है, बट क्लोज इंटरवल में हमारे पास, सॉरी ओपन इंटरवल में हमेशा Differentiability के लिए चेक किया जाता है, क्लोज इंटरवल में आपके continuity के लिए चेक किया जाता है। ये बात याद रखना। तो open interval for differentiability, close interval for continuity.
अब बेटा डेरिवेटिव आ गया, एक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डेरिवेटिव करना है, तो उसके लिए पहले जो साइन इनवर्स की वैल्यू है सिंप्लीफाई होनी है। अब क्या ये सिंप्लीफाई हो सकती है? तो हमने देखा क्वेश्चन में वन प्लस एक्स स्क्वायर है, और अगर आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन वाली वन शॉट देखी है तो उसमें मैंने बताया था कि पहले अगर आपको सिंप्लीफाई करना हो और क्वेश्चन में कहीं पर वन प्लस एक्स स्क्वायर हो तो हम लोग एक्स को हमेशा क्या पुट करते हैं, टैन थीटा। तो ये क्या बन गया, y equal to sine inverse tan theta upon under root of one plus tan square theta. तो बेटा ये sine inverse as it is रहेगा, tan theta as it is रहा, one plus tan square theta क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर थीटा, टेंथ वाली आइडेंटिटी है बेटा हमारे पास। तो ये आ गया साइन इनवर्स टैन थीटा और सीकेंट स्क्वायर थीटा का अंडर रूट क्या रह गया, सीकेंट थीटा। अब इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करा तो ये आ गया sine inverse sine theta by cos theta upon one by cos theta. तो कॉस से कॉस कैंसिल आउट, वाई बचा बेटा हमारे पास sine inverse of sine theta, यानी क्या बचा, थीटा। बट हमारे पास जो आंसर है वो एक्स के टर्म्स में, तो यानी कि थीटा की वैल्यू आपको वापस से सब्सटीट्यूट करनी पड़ेगी। तो थीटा की वैल्यू कितनी बन जाएगी, टैन इनवर्स एक्स, बिकॉज ये टैन उधर जाएगा तो क्या बनेगा, टैन इनवर्स एक्स। तो y क्या बचा बेटा हमारे पास, टैन इनवर्स एक्स। हमें फाइंड आउट करना है dy by dx, तो मतलब टैन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव कर दो और उसका भी डायरेक्ट फॉर्मूला है one upon one plus x square. तो यानी कि ऑप्शन सी जो है हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आता है। तो बेटा अगर आपके पास इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ रहा है तो याद रखना कि पहले जो उसकी वैल्यू है जो कॉम्प्लिकेटेड है अभी वो सिंप्लीफाई होनी चाहिए। हमारे पास देखो यहाँ पर टैन इनवर्स की वैल्यू एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गई एक्स की फॉर्म में, तो अब इसको आप डेरिवेटिव कर सकते हो, बट उससे पहले नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन आपके पास सिंप्लीफाई हो जाता है, बट कई क्वेश्चन सिंप्लीफाई नहीं भी होते हैं, तो उसमें आपको फिर पूरा चेन रूल लगा के डेरिवेटिव करना पड़ता है। क्लियर बेटा लोग? तो उसको बड़े ध्यान समझ के नोट कर लो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। ये आ गया y equal to two raise to power x cube. तो हमें पता है कि अगर y equal to a raise to power x है तो उसका जो डेरिवेटिव है वो क्या बनता है, a raise to power x into log a, ठीक है। ये हमारे पास फॉर्मूला है। अब आपके पास है two raise to power x cube, तो कुछ नहीं करना, सिंपल क्वेश्चन है, बट चेन रूल आपको रिवाइज करना है, तो इसलिए हमने इस क्वेश्चन को रखा है यहाँ पर। तो dy by dx में क्या होगा, पहले a raise to power x यानी कि two raise to power x cube का डेरिवेटिव, फिर इनटू में x क्यूब का डेरिवेटिव, ठीक है, तो पहले तो a raise to power x का हुआ, फिर इंटू एक्स का हुआ, ठीक है, जो हमारे पास चेन रूल होता है। तो two raise to power x cube का डेरिवेटिव क्या हुआ, two raise to power x cube into log two, same a raise to power x into log a, फिर इंटू एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या हुआ, थ्री एक्स स्क्वायर। अब ये मत बोलना सर यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगा दो, अरे ये भाई डेरिवेटिव करने के बाद ही आया है कि भाई two raise to power x cube का डेरिवेटिव ये होता है, two raise to power x cube, sorry हाँ two raise to power x cube का डेरिवेटिव इंटू एक्स क्यूब का डेरिवेटिव। ये प्रोडक्ट रूल नहीं लग रहा है यहाँ पर, ये दोनों डेरिवेटिव्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं सेम रूल की वजह से। तो अब इसमें देख लो आंसर क्या बन गया हमारे पास, three two raise to power x cube into x square log two, ठीक है। यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखे हैं हमारे पास, मेरे में ये क्वेश्चन में करेक्शन है, ये टू की पावर एक्स स्क्वायर है, बिकॉज जो ऑप्शन दे रखे हैं तो उसके हिसाब से यही है, ठीक है, वरना हमारा आंसर ये आ रहा है तो इसके लिए हमारा नन बनता है कि नन ऑप्शन है, तो हो सकता है ये जानबूझ के कंफ्यूज करने के लिए दे रखा हो। वरना अगर आपका क्वेश्चन देखो ये होता two raise to power x square, तो इसका डेरिवेटिव क्या होता हमारे पास कि पहले two raise to power x square into log two होता, फिर इंटू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होता टू एक्स। अब ये वाला टू और ये वाला टू मल्टीप्लाई हो रहे हैं और बेसिस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, फिर बचता है एक एक्स इंटू लॉग टू। तो अगर ये होता तो हमारे पास देखो ये बन रहा है, सॉरी ये नहीं, ऑप्शन सी, एक्स भी चाहिए ना, तो ये बन रहा है, बट ये तब बन रहा है जब क्वेश्चन एक्स स्क्वायर है। तो अगर क्वेश्चन एक्स क्यूब है तो इसका आंसर नन है, बट अगर क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर होता तो इसका आंसर ये वाली ऑप्शन होती। तो हो सकता है कि यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक भी हो सकती है या फिर ये क्वेश्चन सही भी हो सकता है कि इसका आंसर नन होना चाहिए। बट अगर अभी जो लिखा हुआ है two raise to power x cube, तो उसके हिसाब से कंफर्म है कि आंसर क्या है बेटा हमारे पास, नन ऑफ दिस, बिकॉज इसका आंसर आ रहा है ये two raise to power three into two raise to power x cube into x square फिर लॉग टू। क्लियर बेटा? नेक्स्ट है कि साइन की power x raise to power x है, तो अगेन चेन रूल का एक एग्जांपल है और ये लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन यूज होगी। हमें याद है लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन कब यूज होती है, जब आपके पास क्वेश्चन में कहीं पर भी वेरिएबल की पावर एक वेरिएबल बनती है, मतलब एक एक्स वाली टर्म की पावर एक वाई वाली टर्म बन जाए, या फिर कोई भी एक्स की पावर वाई वाली टर्म या फिर वाई या फिर कोई एक्स वाली टर्म क्यों ना हो, तो वो वेरिएबल की पावर वेरिएबल होगी। सेम वाई की पावर या तो वेरिएबल हो तो भी हमारे पास वो क्या कहलाएगी, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन से सॉल्व होगा। अब आपको क्या करना है, पहली बात तो ये यूज कहाँ करना था लॉग, ठीक है, हम बात कर रहे हैं लॉग लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। तो या तो आपके पास क्वेश्चन में ही वेरिएबल की पावर वेरिएबल बन रही हो, वहां यूज कर सकते हो, या फिर जब आपके पास जो क्वोशेंट और प्रोडक्ट रूल है आपके पास वो क्या हो जाए, गेट्स कॉम्प्लिकेटेड हो जाए।
gets complicated. Suppose करो मैं ऐसे कोई फंक्शन लिख रहा हूँ, root x plus one into x plus two upon x plus three into x plus four into x plus five भी रख लो। तो अगर मुझे इसको डायरेक्ट डेरिवेटिव करना पड़ जाए तो हालत खराब हो जाएगी। फिर पहले रूट का करोगे फिर इसका करोगे, कितना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो उसमें अगर आप लॉग लोगे तो बड़े आसानी से सारे सिंप्लीफाई हो जाएंगे और फिर उसका डेरिवेटिव हो जाएगा। तो जब क्वोशेंट रूल या प्रोडक्ट रूल कॉम्प्लिकेटेड हो जाए तो आपके पास आप लॉग रूल ये लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन यूज कर सकते हो। और लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, वो आप याद रखो कि अगर x raise to power x है उसका डेरिवेटिव क्या होता है, x raise to power x into one plus log x. आप चाहो तो इसको जिस तरह से आप लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन की क्वेश्चन करते हो, ठीक है ना, उस तरह से प्रूव कर सकते हो। बट मैंने आपको एक डायरेक्ट रिजल्ट बताया कि भाई x की पावर x का हमेशा डेरिवेटिव क्या होता है, x की power x into one plus log x. तो ये फॉर्मूला आप यूज करो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए, कभी कोई गलती नहीं होगी। तो जैसे ये है sine x raise to power x, तो dy by D x क्या आएगा भाई हमारे पास, पहले साइन का डेरिवेटिव होगा कॉस, जो एंगल डेरिवेटिव करने से पहले होता है वही एंगल डेरिवेटिव करने के बाद रहता है। ये बात भी दिमाग में रखनी है कि जो एंगल डेरिवेटिव करने से पहले होता है वही एंगल आपका डेरिवेटिव करने के बाद भी होता है। तो cos x raise to power x into derivative किसका, एंगल का, चेन रूल के हिसाब से। तो ये तो अभी सिर्फ साइन का डेरिवेटिव है ना, cos x raise to power x, सिर्फ साइन का डेरिवेटिव है। x की पावर x का डेरिवेटिव क्या होगा, अलग से करोगे, और अभी आपको बताया क्या होता है ये x raise to power x into one plus log x. तो बेटा ये हमारा फाइनल आंसर आया। तो x raise to power x cos x raise to power x, इसमें भी हमारे पास नहीं, ये एक्स स्क्वायर है, ये भी नहीं चलेगा, तो यानी इसमें भी नन ऑफ दिस। अगर ये टू की जगह पर क्या होता, x की पावर x होता तो ये वाला ऑप्शन बन सकता था, ठीक है, बट वो कंफ्यूज करने के लिए आपको उसने एक्स स्क्वायर दे दिया और ऑप्शन में आपके पास क्या है, नन ऑफ दीज है, तो that means कोई टाइपिंग मिस्टेक नहीं है, ये उसने कंफ्यूज करने के लिए आपको इस तरह से दिया था। चलिए नेक्स्ट है बेटा आपके पास कि root x minus root y equal है टेन के, तो आपको dy by D x बताना है कि क्या आएगा। तो हमने डेरिवेटिव स्टार्ट करा, रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या हो गया, one by two root x, और रूट वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, one by two root y. अब क्योंकि हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं और ये वाई वाली टर्म है तो into d y by d x, और ये इक्वल है टेन के, और टेन कॉन्स्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव कितना हो गया, जीरो। हमें d y by d x निकालना है तो minus one by two root y d y by d x is equal to minus one by two root x. तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, d y by d x कितना आ गया बेटा हमारे पास, root y by root x. तो root y by root x यानी ऑप्शन सी हमारे पास एग्जैक्टली मैच करती है। तो ये एक तरह से बेटा हमारे पास था डेरिवेटिव ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन, ठीक है। इम्प्लिसिट फंक्शन मतलब वही जिसको आप एक्सप्रेस कर सकते हो, एक्सप्रेस नहीं कर सकते कि भाई वो फंक्शन ऑफ एक्स की फॉर्म का है।
तो y equal to f of x हमेशा क्या होता है, एक्सप्लिसिट फंक्शन होता है, but y equals not equal to f of x वो हमेशा क्या होगा, इम्प्लिसिट फंक्शन होगा। तो ये बेटा हमारे पास उसका डेरिवेटिव आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन बेटा इनवर्स का, का, इनवर्स का क्वेश्चन, और वो वाला क्वेश्चन जिसमें सिंप्लीफिकेशन यूज होती है। तो अगर ऐसे क्वेश्चन आए आपके पास कि जिसमें जो दोनों चीजें हैं वो न्यूमरेटर में प्लस है तो डिनोमिनेटर में माइनस, या फिर उल्टा न्यूमरेटर में माइनस है तो डिनोमिनेटर में प्लस, बट दोनों चीजें सेम है, तो वहां पर आप आपको एक ट्रिक सिखा रहा हूं क्या करना है। हमेशा जो ये वाली टर्म होगी ना आपकी, ये वाली जो टर्म होगी हमेशा इसको बनाओ इक्वल, इसको बनाओ make it equal to one, किसके इक्वल रखो हमेशा इसको वन के इक्वल। तो उसको बनाने के लिए मैंने क्या करा कि सबको कॉस एक्स से डिवाइड कर दिया, हर एक टर्म को क्या कर दिया मैंने, डिवाइड बाय कॉस एक्स कर दिया। तो cos x upon cos x one, sine x upon cos x क्या बना tan x, cos x upon cos x one, और ये बना माइनस टेन एक्स, ठीक है। फिर ये इंटू वन होना शुरू हो गया हमारे पास, ठीक है। अब इस ऊपर वाले को तो रहने दो, बट नीचे वाले को, या फिर चलो एक और तरीका बताता हूं, इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि ये वाला जो वन है उसको आपने लिखा टेन पाई बाय फोर, ये हो गया टेन एक्स, और नीचे है वन माइनस टेन एक्स, और जो इंटू वन है उसको मैंने लिख दिया tan pi by four, बस इंटू वन ही तो हुआ, कुछ नहीं है मतलब इंटू वन है, तो उसको लिख दिया टेन पाई बाय फोर। ऐसा इसलिए करा बेटा ताकि फॉर्मूला बन जाए किसका, ये फॉर्मूला बन गया मेरा ए प्लस बी का, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला बन गया, टेन इनवर्स से टेन हटा, बचा क्या मेरे पास सिर्फ pi by four plus x. क्या बचा बेटा हमारे पास pi by four plus x, ठीक है। बट ये सॉरी हाँ, pi by four plus x, but हमसे ऑप्शन पूछा है इस फॉर्म में, हमने क्या गड़बड़ करी है, अच्छा नहीं नहीं, ये हो गया बेटा tan A plus tan B upon में one minus tan A tan B, तो टेन वर्सेस टेन हटा, बचा क्या हमारे पास pi by four plus x. एक मिनट, अच्छा हाँ ठीक तो है, ये y की वैल्यू आई है ना, हमें तो dy by D x चाहिए। अच्छा तो तभी कहूँ ऑप्शन मैच क्यों नहीं हो रहा। तो y आया है हमारे पास क्या pi by four plus x, हमें तो फाइंड आउट करना है dy by D x. अब पाई बाय फोर तो कॉन्स्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो, x का डेरिवेटिव वन, तो यानी डेरिवेटिव की वैल्यू आ रही है वन। मैं वही कहूँ कि हमारा answer pi by four plus में आ रहा है और यहाँ पर answer option one minus one की फॉर्म में है, तो that means हम कुछ इग्नोर कर रहे हैं। तो क्वेश्चन में find out d y by d x करना था, हम तो सिर्फ अभी ये इनवर्स को सिंप्लीफाई करके y बताया है कि ये आएगा। क्लियर एवरीवन? एक क्वेश्चन और देखते हैं आगे बेटा कि एफ ऑफ एक्स अगर हमारे पास है mod x plus a is not differentiable. Mod function कब डिफरेंशिएबल नहीं होता? जब मॉड फंक्शन के अंदर हमारे पास जीरो आता है।
तुमसे पूछा कि इट इज नॉट डिफरेंशिएबल, तो नॉट डिफरेंशिएबल का मतलब कि x प्लस ए के अंदर हमारे पास जीरो है, तो यानी कि जो हमारे पास x प्लस फाइव है वो इक्वल टू जीरो है, तो x किसके इक्वल आ गया, माइनस फाइव के। भाई नॉट डिफरेंशिएबल के लिए क्या होना चाहिए, x प्लस ए को जीरो होना चाहिए डिफरेंशिएबल के लिए, सॉरी नॉन डिफरेंशिएबल के लिए, तो यानी x को माइनस फाइव होना चाहिए। क्लियर बेटा इतनी बात? तो ऑप्शन सी हमारे पास आ गया कि भाई at x equal to minus five जो फंक्शन है वो नॉट डिफरेंशिएबल है। क्लियर एवरीवन? चलिए बढ़ते हैं आगे। यस बेटा, आ, थोड़ा सा माइक मेरे ख्याल में म्यूट हो गया था। अब बेटा क्वेश्चन 17 है हमारे पास कि y equal to log base x with आपके पास वैल्यू 5। अब ये हमारे पास जो बेस है यहाँ पर log का वो x बेस है। हमें पता है कि कैलकुलस में चाहे आपको उसको डेरिवेटिव करना हो चाहे आपको उसको इंटीग्रेट करना हो, जो log होना चाहिए वो एक्सपोनेंशियल बेस का होना चाहिए। तो यानी यहाँ पर हमारे को बेस चेंज करना है। तो बेस चेंज फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है कि लॉग में अगर बेस ए है वैल्यू बी है और आपको एक नए बेस में इसको क्रिएट करना है, सपोज करो एक्सपोनेंशियल बेस में ही, तो आप इसको लिखोगे log b by log a। ठीक है, हम कैलकुलस में मान के चलते जब हम लोग कोई भी बेस नहीं लिखते तो वो एक्सपोनेंशियल बेस होता है। तो बेटा ये वाली प्रॉपर्टी हमने यूज करी यहाँ पर, तो ये y आ गया लॉग, ये आ गया 5 अपॉन में लॉग x। अब ये दोनों लॉग ये एक्सपोनेंशियल बेस में है, तो ये जो लॉग 5 है ये तो हमारे पास किसकी तरह बिहेव करेगा, कांस्टेंट की तरह। तो जब मैं dy by dx करूंगा तो ये log 5 एज इट इज रहेगा, डेरिवेटिव होगा 1 बाय लॉग x का। ठीक है, 1 बाय एक्स का डेरिवेटिव हम लोग बहुत बार रिवाइज कर चुके हैं, क्या होता है, minus one by x square. Direct derivative याद रखना है, 1 बाय एक्स का minus one by x square. तो 1 बाय लॉग एक्स का क्या हो जाएगा, minus one by log x का whole square into with chain rule के हिसाब से लॉग एक्स का डेरिवेटिव 1 बाय एक्स। तो 1 बाय लॉग एक्स का 1 बाय एक्स की तरह हुआ minus one by x square, और फिर जो लॉग एक्स है उसका हुआ इंटू वन बाय एक्स। तो ये बना minus log five upon x into में लॉग एक्स का होल स्क्वायर। तो अगर मैं ऑप्शन देखूं तो एक्स साथ में आ रहा है तो ये ऑप्शन डी है। ठीक है, चाहे आप एक्सपोनेंशियल बेस लिखो ना लिखो एक ही बात है। ठीक है, वो अंडरस्टूड है कि कैलकुलस में जो बेस रहेगा वो एक्सपोनेंशियल रहेगा, अगर नहीं है तो आपको चेंज करना आता है। अब बेटा कि यहाँ पर लॉग की प्रॉपर्टी लग रही है हमारे पास कि हमारे को पता है कि log a minus log b equal होता है log a by b के। ठीक है, ये प्रॉपर्टी होती है हमारे पास। तो अभी ये log a by b की फॉर्म में है, तो उसको मैं क्या लिख सकता हूं, log a minus log b।
ठीक है, तो ये हमारे पास अब डेरिवेटिव आ जाएगा, differentiating with respect to x, y का डेरिवेटिव बना dy by D x, इस लॉग का बना one upon one minus x square into minus x square का बना माइनस टू एक्स, फिर minus one by one plus x square into two x. ठीक है बेटा, तो ये बना मेरे पास minus two x upon one minus x square और minus two x upon one plus x square. अब इसको सिंप्लीफाई करना है हमारे को, तो देखो माइनस टू एक्स कॉमन ले लो, ये हो गया one by one minus x square minus, अच्छा जब माइनस टू एक्स हमने कॉमन लिया है तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, तो ये आ गया माइनस टू एक्स इंटू ये आया बेटा one minus x square plus one, sorry एक प्लस है ना इसमें, हाँ ये वाला प्लस है, तो ये one plus x square plus one minus x square, और यहाँ पर आइडेंटिटी लग गई A square minus B square की, बिकॉज एलसीएम लेंगे तो दोनों मल्टीप्लाई होंगे। तो हुआ क्या जी, प्लस एक्स स्क्वायर से माइनस एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया और ये वन प्लस वन हो गया टू, तो ये फाइनली बचा minus four x upon one minus x की power four, minus four x upon one minus x की पावर फोर। तो यानी ऑप्शन बी हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आया है। कह रहा कि अगर y इक्वल है हमारे पास cos ax plus b के, then the value of y2, y2 का मतलब हो गया डबल डेरिवेटिव, कब, at x equal to minus b by a, तो आपको वैल्यू भी दे रखी है। ठीक है, तो पहले y2 तक पहुंचते हैं, तो y1 का मतलब हो गया फर्स्ट डेरिवेटिव, वो कैसे निकलेगा, cos का हो जाएगा बेटा माइनस साइन, एंगल डेरिवेटिव करने से पहले ax प्लस बी है तो डेरिवेटिव करने के बाद भी वही रहेगा, फिर इंटू ax प्लस बी का डेरिवेटिव कितना आ गया a, फिर y2 बोला क्योंकि ये a कांस्टेंट है तो प्रोडक्ट रूल मत लगा देना, तो ये minus a as it is रहेगा, साइन का डेरिवेटिव बनेगा कॉस, एंगल वही रहेगा ax plus b into ax plus b का डेरिवेटिव आ गया a, तो यानी y2 किसके इक्वल आ गया हमारे पास minus a square cos ax plus b के इक्वल आ गया। अब x की वैल्यू पुट दे रखी है हमारे को कितनी, at x equal to minus b by a, y2 कितना हुआ माइनस ए स्क्वायर। बेटा इस y2 के अंदर हम लोग x से जहां पर वहां पर minus b by a put कर देंगे, ये हो गया cos x की जगह पर पहले a as it is, x की जगह पर माइनस बी बाई ए और फिर प्लस बी, a से कैंसिल आउट, ये बचा cos minus b plus b यानी कि cos जीरो, और cos जीरो कितना होता है वन, तो यानी y2 की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास माइनस ए स्क्वायर, तो यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास, क्या माइनस ए स्क्वायर।
अब ये बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके पास, आपने इस क्वेश्चन को सीबीएसई के लिए जरूर प्रैक्टिस करा होगा। तो यहाँ पे देखो बेटा हम लोग कैसे करेंगे अब, क्योंकि अब लॉग की कोई प्रॉपर्टी तो लग नहीं रही, because log a plus b तो कुछ नहीं होता, याद रखना है आपको हमेशा कि लॉग ए प्लस बी कुछ नहीं होता, लॉग ए इंटू बी होता है log a plus log b। तो यानी यहाँ पे डायरेक्टली आप डेरिवेटिव करोगे तो dy by D x आ जाएगा हमारे पास। सबसे पहले इस लॉग का डेरिवेटिव होगा तो one by x plus under root x square plus a square, because log x का डेरिवेटिव होता है वन बाई एक्स, तो लॉग के आगे जो भी है वो वन बाई आ जाएगा। इंटू जब हम चेन रूल लगाएंगे तो पहले एक्स का करेंगे, एक्स का डेरिवेटिव वन, फिर इसमें चेन रूल लगेगा तो इसमें पहले डेरिवेटिव होगा रूट का, ठीक है। रूट एक्स का डेरिवेटिव आपको डायरेक्टली याद करवाया हुआ है कितना, one by two root x, तो रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है one by two root x, तो ये बनेगा वन बाय टू रूट, जो डेरिवेटिव करने से पहले रूट में है डेरिवेटिव करने के बाद में भी वही रहेगा। फिर इंटू जो रूट के अंदर है उसका डेरिवेटिव, एक्स स्क्वायर का टू एक्स और ए स्क्वायर का जीरो। तो ये हमारे पास डेरिवेटिव खत्म हुआ। तो अब ये बचा क्या है इसको देखते हैं। ये बचा x plus under root x square plus a square into one plus, ये देखो ये टू से टू तो कैंसिल हो जाएगा, ये बचा x under root x square plus a square. अब आप इसको एलसीएम ले सकते हो, ध्यान से अगर देखो तो एलसीएम लेंगे तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा under root of x square plus a square, ये आ गया under root of x square plus a square plus x. तो ये क्या हो गया, दोनों कैंसल्ड हो गए, तो बचा क्या one by under root of x square plus a square. तो यानी ऑप्शन सी मेरे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। आई बात समझ में बेटा, थोड़ा सा लेंथी जरूर है बट यस इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। अगेन वाई दे रखा है आपको, तो यहाँ पे थोड़ी सी समझदारी करो, इसको कॉस में कन्वर्ट कर लो। तो सीकेंट एक्स को आप क्या लिख सकते हो, वन बाय कॉस एक्स। अभी दो मिनट में आपको पता लग जाएगा ऐसा क्यों करा हमने। ऐसा इसलिए करा ताकि जब आप एलसीएम लो तो ये बने one minus cos x upon में cos x whole divided by one plus cos x upon में कॉस एक्स। तो कॉस एक्स से कॉस एक्स क्या हो गया, कैंसल्ड हो गया। अब लाइफ लाइन यूज कर लो, वन माइनस कॉस थीटा आपको बताया बेटा दो लाइफ लाइन, ठीक है मैं बार बार बता रहा हूँ। One minus cos theta equal to two sine square theta by two. इसको मैं लाइफ लाइन इसलिए बोलता हूँ because trigo के बहुत सारे क्वेश्चन में ये आपको हेल्प करती है। तो ये two cos square theta by two, ठीक है। तो ये बना बेटा हमारे पास अंडर रूट में two sine square theta by two upon two cos square theta by two. Two से टू क्या गया, sine square by cos square क्या बन गया, टेन स्क्वायर, और टेन स्क्वायर का अंडर रूट क्या रह गया, सिर्फ टेन थीटा बाय, सॉरी यहाँ पर थीटा लिख रहा हूं मैं, एंगल तो हमारा एक्स ही चलेगा, एक्स बाय टू, और यहाँ पर भी एक्स बाय टू, तो ये आ गया टेन एक्स बाय टू। ठीक है, तो ये आई y की वैल्यू, ये किसकी वैल्यू है अभी, ये y की वैल्यू है टेन एक्स बाई टू। हमें फाइंड आउट करना है dy by D x, तो टेन का डेरिवेटिव क्या हो गया, secant square x by two, और एक्स बाई टू का डेरिवेटिव वन बाई टू, तो one by two secant square x by two हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर बेटा? तो लाइफ लाइन लगा के क्वेश्चन बहुत सिंपल हो गया, वरना अगर आप डायरेक्ट करते तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। अब बेटा ये भी डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है कि अगर आप ध्यान से देखो तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, y equal to tan inverse under root a है ये plus under root x upon one minus में under root a into under root x. तो अगर आप ध्यान से देखो फॉर्मूला बन गया tan inverse x plus y upon में वन माइनस एक्स वाई। तो ये क्या बन गया सीधा हमारे पास, किसका फॉर्मूला होता है ये, tan inverse x minus tan inverse y, y is root x. ठीक है, tan इनवर्स सॉरी ये रूट ए, ए अच्छा। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये कांस्टेंट है हमारे पास, तो अगर मैं डेरिवेटिव करूंगा तो ये पूरा क्या है कांस्टेंट, कहीं पर भी एक्स वाली टर्म नहीं, तो इसका डेरिवेटिव तो जीरो, सिर्फ tan इनवर्स का डेरिवेटिव होगा वन अपॉन में one plus x square into root x का derivative one by two root x. तो अगर आप ऑप्शन देखोगे तो पहली रिजेक्ट हो जाएगी, दूसरी भी रिजेक्ट हो जाएगी, तीसरी भी रिजेक्ट हो जाएगी, हाँ पर चौथी रहेगी, तो ऑप्शन डी हमारे पास करेक्ट आंसर है। ठीक है, वन बाई टू भी आ रहा है इसके अंदर, रूट एक्स भी आ रहा है, और ये वन प्लस एक्स हो जाएगा वो भी आ रहा है। ठीक है, तो ये बन जाएगा हमारे पास one by two root x into में वन प्लस एक्स। ठीक है बच्चा, ये आपके पास फाइनल आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। चलिए एक और क्वेश्चन अगेन बेटा, यहां पर आपके पास इनवर्स का कॉन्सेप्ट यूज होगा। अगर आप इसमें से माइनस कॉमन निकालते हैं तो साफ दिखाई दे रहा है कि हमारे पास फॉर्मूला बन रहा है। ठीक है, बट आपको दो चीजें याद रखनी है कि अगर कॉस इनवर्स के अंदर माइनस एक्स आई, ऑलरेडी आप लोग इनवर्स में पढ़ चुके हो, बट अगर नहीं पढ़ी तो ये फॉर्मूला रखना कि कॉस के इनवर्स के अंदर अगर माइनस साइन आता है तो माइनस साइन बाहर आ जाता है। रीजन भी मैंने बताया था क्यों आता है। ठीक है, और दूसरा कि जो cos inverse one minus x square upon में one plus x square it is equal to हमारे पास क्या होता है, ये टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है। तो यहां पर ये आएगा, सबसे पहले कॉस इनवर्स के अंदर माइनस साइन आया तो क्या बन गया, Pi minus cos inverse one minus x square upon one plus x square, ठीक है। और ये हम बता रहे जी ये किसका फॉर्मूला होता है हमारे पास, टू टेन इनवर्स एक्स का। अब dy by D x देखो बेटा, y का पाई का डेरिवेटिव जीरो, ये minus two, tan inverse x का derivative one upon one plus x square, तो यानी minus two upon one plus x square, यानी ऑप्शन बी मेरे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। तो बेटा डेरिवेटिव के कॉन्सेप्ट तो आपको चाहिए ही चाहिए, उनके बिना तो आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। तो फॉर्मूले भी आपके बिल्कुल टिप्स पर होने चाहिए कि कब कौन सा फॉर्मूला कैसे यूज होगा। क्लियर बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगेन ये हमारे पास अब एक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का फंक्शन है, इसको पहले सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो y है tan inverse sine x upon में one plus cos x. But question में अच्छी बात क्या है कि मुझे वन प्लस कॉस एक्स दिखाई दे गया, because one plus cos x दिखते ही हमारे पास लाइफ लाइन बन जाएगी ये two cos square x by two, two cos square x by two. और हमारे पास अगर बेटा नीचे एंगल हाफ हुआ तो ऊपर भी एंगल हाफ करना पड़ेगा, तो इसके लिए हमने ये वाला फॉर्मूला यूज करा साइन थीटा का, which is equal to two sine theta by two cos theta by two, ठीक है। जो हमारे पास एक तरह से साइन टू थीटा का ही फॉर्मूला है, two sine theta cos theta, formula लगने के बाद एंगल हाफ हो जाता है। तो इसको भी हमने लगा दिया two sine theta by two into cos theta by two. Two से टू कैंसिल हो गया, एक कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा tan inverse tan x by two, because sine upon cos क्या बन जाएगा टेन, टेन इनवर्स से टेन हटाओ, बचा क्या एक्स बाई टू, ठीक है। ये आई वाई की वैल्यू, हमें तो फिर dy by D x निकालना है, तो dy by D x क्या हो जाएगा बेटा, एक्स का डेरिवेटिव क्या हो गया वन, तो वन बाई टू, तो यानी ऑप्शन सी हमारे पास करेक्ट बैठता है इस क्वेश्चन के लिए। क्लियर बच्चा? तो आपको बस ये देखना है कि आपको फाइंड आउट क्या करना है उसको देखना है, और बीच में जो भी चीजें आ रही है उनको बनाते जाना है। क्लियर? हाँ, अब ये भी बेटा बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है, बच्चे इसको सॉल्व करते रह जाते हैं। बट अभी हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी इनवर्स में कि sine inverse x plus cos inverse x किसके इक्वल होता है, पाई बाय टू के। किसके इक्वल होता है बेटा, पाई बाय टू के। तो ये ध्यान से देखो, ये sine inverse x plus cos inverse x ही तो बन रहा है, तो यानी ये क्या आ गया डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स क्या हो जाएगा ये हमारे पास, sine inverse x plus cos inverse x pi by two है ना, तो डेरिवेटिव क्या हो जाएगा हमारे पास, पाई बाय टू आ जाएगा डेरिवेटिव। तो ये इसकी वैल्यू पाई बाय टू है और वो किसके इक्वल आएगा, जीरो के, तो जीरो आंसर आ जाएगा। क्लियर बेटा, इसको नोट डाउन कर लो। चलिए बेटा अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
कि अगर हमारे पास एफ ऑफ एक्स है साइन इनवर्स रूट एक्स, तो व्हाट इज डिफरेंशियल कोफिशिएंट। तो नाम सिर्फ सुनाने के लिए आपको एक क्वेश्चन लिया गया है कि डिफरेंशियल कोफिशिएंट का मतलब होता है डेरिवेटिव, ठीक है। तो यानी कि आपको डेरिवेटिव निकालना क्या है, डिफरेंशियल क्वेश्चन का मतलब आपको फाइंड आउट क्या करना है, आपको फाइंड आउट तो एफ डैश एक्स ही करना है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स क्या आएगा, सबसे पहले हमें पता है कि जो साइन इनवर्स एक्स होता है उसका डेरिवेटिव होता है one upon under root one minus x square. तो साइन इनवर्स रूट एक्स का क्या हो जाएगा, तो पहले साइन इनवर्स का one upon under root one minus under root x का स्क्वायर इंटू फिर जो रूट एक्स का derivative which is one by two root x, ठीक है, अभी हमने रिवाइज करा था। तो ये आ जाएगा one by two root x into under root one minus x. अब ऑप्शन में देखते हैं root x into under root one minus x, ठीक है, तो पॉजिटिव में आ रहा है तो ये आंसर आ गया हमारे पास। क्लियर बेटा? चलिए अब ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि यहाँ पर एक साइन एक्स का डेरिवेटिव चाहिए आपको कॉस टू एक्स के रिस्पेक्ट में। साइन एक्स का डेरिवेटिव चाहिए किसके रिस्पेक्ट में, कॉस टू एक्स के रिस्पेक्ट में। तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, पहले जो कॉन्सेप्ट है कि डेरिवेटिव ऑफ, ये कॉन्सेप्ट क्या है, derivative of one function with respect to other, derivative of one function with respect to other. तो बेटा y जैसे है हमारे पास sin x, तो उसका डेरिवेटिव करना है मुझे z फंक्शन की रिस्पेक्ट में, जो कि क्या है cos 2x। हमें y का डेरिवेटिव चाहिए z के रिस्पेक्ट में, तो यानी मुझे dy by dz चाहिए। हमें क्या चाहिए, dy by dz चाहिए। अब ये dy by dz कैसे मिलेगा इसको देखो। तो पहले हमने dy by dx करा, क्योंकि y और z में दोनों में कॉमन वेरिएबल क्या है, x, तो ये भी एक तरह से x के टर्म्स में पैरामीट्रिक फंक्शन की तरह बिहेव कर रहे हैं। तो वही काम हम यहाँ पे कर रहे हैं, dy by dx, sin x का डेरिवेटिव cos x और dz by dx cos 2x का डेरिवेटिव पहले cos का minus sin 2x into two x का 2। अब dy by dx जैसा बेटा हम लोग पैरामीट्रिक में करते हैं कि dy by हमारे को इस बार चाहिए dz, वो कैसे मिलेगा, it will be dy by dx upon में dz by dx। तो इस बार dy by dx वाला पार्ट ऊपर आएगा, ठीक है, वहां पर dy by dt या फिर d वाला पार्ट आता रहा या dy by d theta वाला पार्ट। तो cos x का डेरिवेटिव क्या आ गया, माइनस साइन x, और हमारे पास सॉरी डेरिवेटिव नहीं कर रहे हम लोग, ये डेरिवेटिव निकाल चुके हैं, it is cos x upon में minus two sine two x. But हमारे पास आंसर सिंप्लीफाइड फॉर्म में है तो हम सिंप्लीफाई करते हैं, cos x upon minus two. यहां पर हमने फॉर्मूला यूज करा साइन टू थीटा का, which is two sine theta into cos theta.
तो two sine x into cos x, cos x से कॉस एक्स गया, तो ये बचा हमारे पास minus one by four sine x या फिर minus one by four cosecant x. तो यानी ऑप्शन ए हमारे पास करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर? तो बस आपको ये ध्यान में रखना है कि जो ऑप्शन है वो किस फॉर्म में आ रहा है आपके पास, उसी फॉर्म में आपको इसका आंसर देना है। नेक्स्ट मेरे को बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है कि अगर एफ ऑफ वन हमारे पास फोर है, f dash one equal to three है और द डेरिवेटिव ऑफ लॉग, बेटा ये है log f five raise to power x, इसका डेरिवेटिव आपको बताना है क्या होगा at x equal to zero. ठीक है, इसका डेरिवेटिव क्या होगा at x equal to zero. अब बस चेन रूल यूज करना है बेटा आपने इसके डेरिवेटिव के लिए, और वो भी बड़े ध्यान से। जैसे इसके लिए क्या करेंगे, पहले सबसे पहले आप डेरिवेटिव करोगे लॉग का, बिकॉज इस पूरे का डेरिवेटिव है, तो इस पूरे के डेरिवेटिव में सबसे पहले डेरिवेटिव होगा लॉग का। लॉग का क्या होगा, वन बाय जो भी लॉग के आगे होता है वो वन बाय में आ जाता है, फिर इंटू डेरिवेटिव होगा फंक्शन का, तो f dash five raise to power x, फिर इंटू डेरिवेटिव होगा किसका, लॉग, सॉरी इंटू डेरिवेटिव किसका होगा, five raise to power x का, वो होगा five raise to power x into log five. तो ये आ गया हमारे पास क्या, अगर ये हमारे पास पूरा y है तो ये आ गया y डैश या फिर dy by d x. But हमारे को dy by d x निकालना, हमारे को dy by d x at x equal to zero निकालना है। तो at x equal to zero dy by d x क्या या फिर y डैश क्या बनेगा, one by f of five raise to power zero into f dash five raise to power zero into five raise to power zero into log five. ठीक है, तो लॉग फाइव तो आना ही आना है, तो सारे ऑप्शन में ही है, तो इससे सिर्फ कुछ नहीं पता चलेगा। अब anything raise to power zero is always one, तो एफ ऑफ वन, ये एफ डैश वन, ये वन इंटू लॉग फाइव। अब वैल्यूज दे रखी है बेटा, एफ ऑफ वन की वैल्यू दे रखी है फोर, तो one by four into f dash one की वैल्यू दे रखी है थ्री, तो आंसर आ गया थ्री बाय फोर लॉग फाइव। ठीक है, बट अच्छे लेवल के क्वेश्चन है बेटा ये, इस तरह के क्वेश्चन आपके CUET एग्जाम में आ सकते हैं आराम से। तो थ्री बाय फोर लॉग फाइव, क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट बेस्ड, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो ही आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाओगे। फिर बेटा आपके पास अगेन पैरामेट्रिक फंक्शन आ गए, दोनों एक्स और वाई आपके पास जो थर्ड वेरिएबल है थीटा उसकी रिस्पेक्ट में डिफाइंड है। तो उसके लिए पहले हमने बेटा dx by d theta निकाला, a as it is, cos cube का डेरिवेटिव थ्री कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, कॉस क्यूब थीटा का मतलब क्या हो गया, कॉस थीटा, जैसे ए कॉस थीटा का होल क्यूब, तो ए तो कांस्टेंट है, एज इट इज रहेगा, सॉरी होल क्यूब नहीं, हाँ, ए तो हमारे पास एज इट इज रहेगा, कॉस क्यूब में क्या मतलब क्या हुआ, कॉस थीटा का होल क्यूब, तो पावर आगे एक पावर कम, अब आपके पास कॉस थीटा का आएगा माइनस साइन थीटा। ठीक है बच्चों लोग, तो ये हमारे पास क्या होता है पैरामेट्रिक फंक्शंस के लिए आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है कि पहले जो कॉमन वेरिएबल है एक्स और वाई की टर्म्स में आप उसके रिस्पेक्ट में डेरिवेट करोगे। ऐसे ही बेटा dy by d theta क्या आ जाएगा, पहले b as it is, sine cube का डेरिवेटिव थ्री साइन स्क्वायर थीटा और फिर साइन थीटा का डेरिवेटिव कॉस थीटा। हमें क्या फाइंड आउट करना है, dy by d x, जो कि इक्वल होगा किसके, dy by d theta upon d x by d theta के। ठीक है, dy by d theta क्या हो गया, three b sine square theta into cos theta, और ये आ जाएगा minus three a cos square theta into sine theta. ठीक है, तो एक साइन से साइन गया, एक कॉस से कॉस गया, थ्री से थ्री गया, बचा माइनस बी बाई ए, ऊपर बच गया एक साइन थीटा, नीचे बच गया एक कॉस थीटा, तो यानी माइनस बी बाई ए ये बन गया टेन थीटा। ये हमारा बेटा फाइनल आंसर आ जाएगा, तो यानी ऑप्शन सी हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आएगा, minus b by a tan theta. Next again बेटा हमारे पास एक पैरामेट्रिक इक्वेशन, तो जल्दी जल्दी देखते हैं। तो dx by d theta, again बेटा ए एज इट इज है, कॉस थीटा का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा। अब यहां पर थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना है कि जो थीटा साइन थीटा है, यहां पर ये दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो यहां पर आपको प्रोडक्ट रूल यूज करना है, ठीक है, वरना इसी में गड़बड़ कर जाते हो। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, ठीक है, मेरे ख्याल में टेंथ क्वेश्चन है आपके पास, आपकी एक्सरसाइज का फाइव पॉइंट सिक्स का, ठीक है, चेक कर लेना, शायद वही है। तो यहां पर गड़बड़ कर जाते हो, तो साइन थीटा प्लस, अब इन दोनों में प्रोडक्ट रूल, तो theta as it is, sine theta का डेरिवेटिव कॉस थीटा, फिर plus cos theta as it is, sine theta का डेरिवेटिव वन, क्योंकि हम लोग थीटा के रिस्पेक्ट में ही डेरिवेट कर रहे हैं। तो हमारे पास, सॉरी कॉस थीटा नहीं, ये sine theta as it is, theta का डेरिवेटिव वन, तो ये माइनस साइन थीटा और plus sine theta cancel out, तो ये बचा ए थीटा कॉस थीटा कौन, dx by d theta. इसी तरह से बेटा आप dy by d theta देखो, पहले a as it is, sine theta का डेरिवेटिव कॉस थीटा, अब माइनस साइन है बाहर, और यहां पर फिर आपके पास प्रोडक्ट रूल लगेगा थीटा इंटू कॉस थीटा का। तो पहले theta as it is, cos theta का minus sine theta plus cos theta as it is, theta का डेरिवेटिव वन, तो ये बना a cos theta minus minus plus a theta sine theta minus cos theta. Cos theta से कॉस थीटा कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा हमारे पास ये ए थीटा साइन थीटा। तो dy by d theta बचा a theta sine theta, dx by d theta बचा plus a theta cos theta, ठीक है। अब हमें फाइंड आउट क्या करना होता है, dy by dx, और पैरामेट्रिक में कैसे फाइंड आउट करते हैं, dy by d theta upon dx by d theta, ठीक है। तो dy by d theta बेटा ध्यान रखना कि जो dy by d theta है वही ऊपर आए न्यूमेरेटर में, और ये a theta cos theta cancel cancel, sine theta by cos theta क्या बन गया, tan थीटा। तो यानी आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर बी। चलो अब आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये बेटा बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को। Y आपको दे रखा है e raise to power log x plus one। क्योंकि देखो आपके पास हमेशा कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में इस तरह के क्वेश्चन आता है जिसमें कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व हो, तो यहाँ पर मल्टीपल कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं, तो इसलिए क्वेश्चन और ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो देखो सबसे पहले कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई, log a minus log b, ठीक है, वो किसके इक्वल होती है, log a by b के। तो ये वाली प्रॉपर्टी यूज हुई यहां पर, तो log x plus one upon x। फिर दूसरी प्रॉपर्टी यूज हुई कि e raise to power log x किसके इक्वल होता है, x, because log में हमें पता है कि ये बाय डिफॉल्ट एक्सपोनेंशियल बेस होता है। तो यानी e log ये क्या बचेगा हमारे पास, x plus one by x। तो उसको और सिंप्लीफाई करके मैं अलग अलग कर सकता हूं, x by x plus one by x। तो यानी y किसके इक्वल आ गया, one plus one by x के। तो अगर बेटा y ये है तो हमें फाइंड आउट करना है dy by dx। So that means dy by dx कितना आ गया, वन का डेरिवेटिव जीरो और वन बाय एक्स का minus one by x square, that's it. तो यानी ऑप्शन बी मेरे पास डायरेक्ट आंसर। देन अगर साइन वाई इक्वल है x sine a plus y के, तो dy by dx निकालना है। तो बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आपके पास एनसीईआरटी में भी है सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, x sine a plus y। अब आपको dy by dx निकालना है। हमने क्वेश्चन में देखा कि भाई हर जगह पर हमारे पास क्या है, y है बट एक ही x है, तो मैंने क्या करा, इसको उधर भेज दिया ताकि सारे y वाले एक तरफ हो जाए, x वाले एक तरफ हो जाए। अब क्योंकि x अकेला रह गया, जनरली क्या होता रहा हमारे पास क्वेश्चन जो होता रहा वो y equal to f of x की फॉर्म में था, तो हम लोग dy by dx करते रहे कि x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया। बट अब क्या आ गया, x इक्वल आ गया f ऑफ y की फॉर्म में। तो क्यों ना इस बार हम लोग यहां पर उल्टा काम करें कि जी डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू क्या, y।
तो जैसे x के लिए करते रहे, अब हम वैसे ही y के लिए करेंगे। तो यहाँ पर तो पहले क्वोशेंट रूल, तो पहले sine a plus y as it is, sine y का डेरिवेटिव न्यूमरेटर का डेरिवेटिव करते हैं कॉस वाई, फिर हम into d y by d x करते हैं। वो into d y by d x इसलिए होता है क्योंकि हम लोग एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेट करते हैं, बट यहाँ पर हम लोग डिफरेंशिएट कर रहे हैं किसके रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में। डिफरेंट यहाँ लिख लो, अच्छा लिखा तो है differentiating with respect to y, तो यानी ये कॉस वाई रहेगा बस, into d y by d x नहीं आएगा because Y के रिस्पेक्ट में ही कर रहे हैं। जब एक्स के रिस्पेक्ट में करते हैं तो साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सिर्फ कॉस एक्स, ठीक है, इंटू में एक्स का डेरिवेटिव वन होता है। ऐसे ही जब हम लोग वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन वाई का derivative cos y into y का डेरिवेटिव वन, वो हमारे पास हमेशा साथ में ही रहता है। फिर minus sine y as it is, sine a plus y का cos a plus y into a plus y में ए का तो जीरो हो गया और वाई का वन, because हम लोग वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, अपॉन डिनोमिनेटर का स्क्वायर, और ये एक्स का डेरिवेटिव हो गया d x by d y. हमें फाइंड आउट करना है dy by d x, तो रेसिप्रोकल कर दो जी, तो dy by d x equal आ गया किसके, sine square a plus y upon, और अगर आप यहां देखेंगे ध्यान से तो ये sine a cos b minus sine b cos a formula बन रहा है, sine a cos b minus sine b cos a, किसका फॉर्मूला होता है ये, ये साइन ए, ए यानी कि a plus y minus b का फॉर्मूला होता है ये। तो ये आंसर आया बेटा मेरे पास साइन स्क्वायर ब्रैकेट में a plus y upon sine a, तो यानी ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आ गया, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आ गया। क्लियर एवरीवन? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये बेटा, ये भी चालाक क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आप लोग सॉल्व करने जाओगे डायरेक्ट तो आपको टाइम लगेगा, बट दिमाग यूज करना है, कॉन्सेप्ट यूज करना है। y tan inverse x है, कोई दिक्कत नहीं। Tan inverse one by x को आप कॉट इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि जब आप रेसिप्रोकल करते हो तो वो हमारे पास फंक्शन भी रेसिप्रोकल होता है। Tan inverse one by x का मतलब cot inverse x, sine inverse one by x का मतलब cosecant inverse x, cos inverse one by x का मतलब सीकेंट इनवर्स एक्स। तो ये बेटा हमारे पास फॉर्मूले हैं इनवर्स ट्रिगो के, ठीक है ना। तो इसके बेस पर आपने इसको सॉल्व कर दिया। तो इसलिए tan inverse one by x क्या बन गया, कॉट इनवर्स एक्स, और ये हमारे को पता है डायरेक्ट रिजल्ट होता है पाई बाय टू, तो यानी y एक कांस्टेंट आ गया, तो अब dy by D x किसके इक्वल आएगा, जीरो के, because constant का डेरिवेटिव जीरो, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन लगता है कि हम यार बड़ा लेंथी क्वेश्चन हो जाएगा, बट कॉन्सेप्ट यूज करके क्वेश्चन बिल्कुल छोटा हो जाता है, और यही कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में बेटा तरीका होता है क्वेश्चंस को पूछने का।
नेक्स्ट सेम बेटा वही मल्टीपल कॉन्सेप्ट यूज होगा। तो हमने अभी पढ़ा था कि भाई e raise to power log अगर बेस ई है तो वो वापस क्या आ जाता है, एक्स आ जाता है। सेम वाला कॉन्सेप्ट कि ये ई की पावर है, तो पहले तो वो हमारे पास लॉग की जो प्रॉपर्टी है log a raise to power b, वो क्या होता है, b into log a। तो पहले तो पावर आगे जाएगी। अभी ये वाई चल रहा है, अभी हमने डेरिवेटिव नहीं करा। ये बना sine x square into log e base three, ठीक है। अब चलो वो, वो यूज करने की जरूरत नहीं पड़ी हमारे को, हमने ये वाली प्रॉपर्टी यूज करनी है कि जब वैल्यू और बेस सेम हो जाते हैं तो रिजल्ट वन हो जाता है। तो ये लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज है वो यूज हो रही है यहाँ पर। तो ये साइन एक्स स्क्वायर बचा से इंटू वन, तो वाई क्या बचा सिर्फ साइन एक्स स्क्वायर। हमें फाइंड आउट क्या करना है, dy by dx. So that implies dy by dx क्या देगा, साइन का हो गया कॉस एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स। तो two x cos x square यानी ऑप्शन सी हमारे पास बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। तो बेटा इस तरह से आपके पास क्वेश्चन आ रहे हैं, बड़े सिंपल सिंपल से, आराम से इसको करने हैं, समझ के करने हैं, कोई जल्दबाजी में मिस्टेक नहीं करनी है। Then एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और है बेटा हमारे पास कि जो फंक्शन है आपके पास वो इक्वल है x square into g of x के। फिर दे रखा है कि जी ऑफ वन जो है सिक्स है और जो जी डैश वन है वो थ्री है। आपको फाइंड, वैल्यू फाइंड आउट करनी है एफ डैश वन की, ठीक है। तो एफ डैश वन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मतलब डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब इसका डेरिवेटिव देखो बड़ा ध्यान से, एफ एक्स का डेरिवेटिव तो बन गया f dash x, f x का डेरिवेटिव क्या बन गया एफ डैश एक्स। अब यहां पर दो चीजें मल्टीप्लाई हो रही है, तो यहां पर हम लोग प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, तो वो क्या बनेगा हमारे पास, पहले x square as it is, g x का डेरिवेटिव जी डैश एक्स, फिर plus g x as it is, x square का डेरिवेटिव टू एक्स। अब हमारे को फाइंड आउट करना है एफ डैश वन, तो हमने बात करी जी at x equal to one क्या होगा, तो at x equal to one हमें क्या मिला कि जो एफ डैश वन है, कि जहां जहां एक्स हम वन डाल रहे हैं, वो बनेगा one square into g dash one plus g of one into two into one, ये बनेगा हमारे पास। तो वन का स्क्वायर तो वन ही हो गया, और जी डैश वन की वैल्यू है सिक्स, नहीं सॉरी जी डैश वन की वैल्यू है थ्री, तो ये आ गया वन इंटू थ्री। फिर जी ऑफ वन की वैल्यू है सिक्स और ये इंटू टू, तो ये आ गया थ्री प्लस ट्वेल्व, तो यानी आंसर आ गया हमारे पास फिफ्टीन। तो मेरा ऑप्शन बी बिल्कुल क्या आ गया, करेक्ट आ गया बेटा।
तो बेटा विद दिस क्वेश्चन हमारा आज का जो चैप्टर है, जो आज का टॉपिक था हमारे पास continuity एंड Differentiability, वो यहीं पर एंड होता है। ठीक है, हमने बेटा सारे पहले टॉपिक की डिटेल्स पढ़ी, अच्छे से समझा हर एक चीज का मतलब, फिर उनसे रिलेटेड हमने बहुत सारे क्वेश्चंस भी देखे। ठीक है, क्वेश्चंस आपको और प्रैक्टिस करने हैं थ्रू मॉक टेस्ट, ठीक है, या फिर आपके पास कोई भी प्रैक्टिस बुक है या फिर प्रैक्टिस पेपर है या मॉक पेपर्स हैं, उनको अच्छे से प्रैक्टिस करते जाओ बेटा, तैयारी बिल्कुल बढ़िया लेवल पर होती जाएगी, आप अपने ड्रीम कॉलेज के पास पहुँचते जाओगे। बट अगर सिर्फ वीडियो देख रहे हो और आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो बेटा कोई इतना बड़ा फायदा नहीं होगा। ठीक है, बस चीजें रिवाइज हो जाएँगी, बट क्वेश्चन में, अ, पेपर में आपको किस तरह से क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व करके आगे बढ़ना है वो नहीं हो पाएगा। तो वो चीज इंपॉर्टेंट है जिसके लिए आपको बेटा कोशिश करनी है कि आप जितने ज्यादा क्वेश्चंस एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कर सको उतने करो। ठीक है बच्चे, बाकी all the best, keep preparing and मिलते हैं बेटा नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, thank you.